haryana के सारे विद्यार्थियों भी घनी घनी राम राम, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को राधे राधे। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम जींद जिले के ऊपर चर्चा करेंगे। आज हम जींद के ऊपर बात करने वाले हैं, भौगोलिक स्थिति, ऐतिहासिक। यहाँ दोस्तों बात करें, यहाँ से हमारे विविध पर्सन, यहाँ से दोस्तों जो भी पर्यटन स्थल बनते हैं उन सभी के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। ये एक ऐसा जिला है दोस्तों, जब से इसके प्रश्न बनने शुरू हुए तब से एक प्रश्न बार बार दोहराया गया, और वो प्रश्न है कौन सा, तो आप सभी विद्यार्थियों को पता है कि haryana का हृदय किसे कहते हैं और haryana में सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाने वाला जिला भी कौन सा है, जींद है। तो इसके ऊपर हम गहराई से सारी की सारी बातें करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं जींद के बारे में। तो दोस्तों जींद में जैसा कि आप सभी को पता है, जब भी जींद जिला पढ़ाया जाता है, जब भी मैं जींद जिला पढ़ाता हूं तो सबसे पहले मैं हमेशा नामकरण की बात करता हूं कि इस जिले का नामकरण कैसे हुआ था। हम सबसे पहले यही चीज देखनी होती है। तो आइए बात करते हैं किसकी, नामकरण की बात करते हैं। नामकरण, तो दोस्तों नामकरण कैसे हुआ है जींद का, तो आप सभी को पता है जींद का नाम जींद क्यों पड़ा, क्योंकि वहां पर जयंती देवी का मंदिर है। किसका है? जयंती देवी का मंदिर है। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं गुरुजी सितंबर की बुक आ गई क्या मार्केट में, बस आने वाली है, एक दो दिन में पहुंच जाएगी, चिंता नहीं करें। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, नामकरण क्यों हुआ। जब पांडव महाभारत का युद्ध लड़ने जा रहे थे तब उन्होंने दोस्तों एक माता की पूजा की थी, एक देवी की पूजा की थी जिनका नाम था जयंती देवी, और उन्हीं जयंती देवी के नाम पर ही इसका नाम क्या पड़ा है, जींद पड़ा है। तो मैं स्पष्ट बस इतना ही लिखना चाहूंगा यहां पर कि इन जींद जिले का नाम किसके कारण पड़ा है, जयंती देवी मंदिर के नाम पर पड़ा है। जयंती देवी के नाम पर ही इसका नाम क्या पड़ा है, जींद पड़ा है। पहला प्रश्न यहीं से क्लियर होना चाहिए। यह आपको अच्छे तरीके से याद रखना है कि जींद जिले का नाम जींद क्यों पड़ा, क्योंकि वहां पर एक मंदिर है जयंती देवी का। जयंती देवी का मंदिर महाभारत कालीन मंदिर है। प्यारे दोस्तों याद रखिएगा, जब पांडव महाभारत का युद्ध लड़ने जा रहे थे तो उन्होंने जीत के लिए, जीत हो हमारी विजय हो, इसके लिए जयंती देवी माता की पूजा की थी। पहला प्रश्न हमारा नामकरण हो गया। अब हम उपनाम के ऊपर चर्चा करेंगे, हमारे जींद के उपनाम क्या क्या हैं। तो दोस्तों जानकर आपको खुशी होगी कि जितने भी नाम है आप सभी को वो सारे के सारे नाम आते हैं। खास तौर पर इसके दो नाम याद रखने हैं। एक तो दोस्तों आप सभी को पता है इसे haryana का हृदय कहते हैं। क्या कहते हैं? haryana का हृदय कहते हैं। अब क्यों कहते हैं ये सारी बात अभी हम जान लेंगे जब इसकी भौगोलिक स्थिति पढ़ना शुरू करेंगे। तो याद रखिएगा यहां पर नाम है उपनाम, haryana का हृदय इसे कहा जाता है। दूसरी बात खास क्या है दोस्तों, इसे haryana में दूध नगरी के नाम से जाना जाता है। haryana में इसे किस नाम से जाना जाता है? दूध नगरी के नाम से जाना जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो नाम कैसे पड़ा और इसका उपनाम क्या क्या है, हमने यहां पर दोनों बातें देख ली। आइए बात करते हैं किसकी, तहसील की और उप तहसील की। एक तो हमें तहसील की बात करनी है, एक हमें उप तहसील की बात करनी है।
दोस्तों उप तहसील इसकी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इस जिले की जो उप तहसील है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। कारण क्या कारण है, पहले मैं नाम बता देता हूं आपको। उस उप तहसील का नाम आता है पिल्लू खेड़ा। क्या नाम आता है? पिल्लू खेड़ा। पिल्लू खेड़ा क्यों महत्व है? तो दोस्तों आप सभी को जानकर पता, आप सभी को पता होगा इस बात का, जब मैंने ऊर्जा संसाधन टॉपिक पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था बायोमास और बायोगैस दो अलग-अलग होते हैं। दोस्तों याद रखिएगा, जो पशुओं के अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जैसे गोमूत्र है या गोबर है, उन सभी से जो ऊर्जा बनाई जाती है आप सभी को पता है बायोगैस कहते हैं। तो आप सभी को जानकर खुशी होगी कि हरियाणा के अंदर पहला बायोगैस का प्लांट, और वो भी किस चीज से, मुर्गी की जो बीट होती है उससे बिजली बनाने का जो संयंत्र है हरियाणा में, वो पहला कहां पर स्थापित किया गया था? जींद के पिल्लू खेड़ा में स्थापित किया गया था। यह आप सभी को पता होगा। तो ये पहला प्रश्न हमने यहां देखा, नामकरण का, फिर उपनाम का, फिर उप तहसील का। अब यहां पर हम बात कर लेते हैं किसकी, अब बात कर लेते हैं तहसीलों की। तहसीलों की बात करें दोस्तों तो जींद और दोस्तों बात करें किसकी, नरवाना। ये दो तहसीलें तो सभी को पता होगी, नरवाना। इसके अलावा सफीदों भी क्या है प्यारे दोस्तों, एक तहसील है। सफीदों क्या है, तहसील है। इसके अलावा दोस्तों सफीदों हो गया, जुलाना भी क्या है, एक तहसील है। जुलाना भी क्या है प्यारे दोस्तों, एक तहसील है। इसके अलावा बात करूं दोस्तों तो उचाना है, कौन सा है, उचाना है, अलेवा है। ये दो तहसीलें इसके अंदर और आती है, जैसे उचाना और एक बात करें दोस्तों अलेवा। उचाना वही स्थान है जहां से दुष्यंत चौटाला चुनाव लड़ते हैं। तो यहां पर बात करें कि हमारा जो जींद जिला है उसके अंदर टोटल तहसील कितनी है, छह तहसीलें हैं, जींद, नरवाना, सफीदों, जुलाना, उचाना, अलेवा। और उप तहसील की बात की जाए तो उप तहसील इसके अंदर एक ही है, वो है पिल्लूखेड़ा। पिल्लूखेड़ा के अंदर याद रखिएगा मुर्गे की बीट से बिजली बनाने का जो संयंत्र है, बायोगैस में बात करें तो वो संयंत्र कहां पड़ता है, हरियाणा का एकमात्र पिल्लूखेड़ा के अंदर। नाम कैसे पड़ा, उपनाम क्या है, वो सारे बातें यहां पर मैंने की। दोस्तों हमारे लिए यहां से सबसे खास बात प्रश्न कहां से बनेगा दोस्तों, परीक्षा में बार बार प्रश्न पूछा जाता है कि बताइए सपर्दनम नाम किसका है, सपर्दनम किसका प्राचीन नाम है। तो दोस्तों ये सफीदों ये लिखा हुआ है, इसी सफीदों का प्राचीन नाम क्या आता है, तो याद रखिएगा इसका जो प्राचीन नाम है क्या है, इसका जो प्राचीन नाम है वो है सपर्दनम। क्या है, सपर्दनम। तो ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, इसका नाम क्या है, सपर्दनम, इसका प्राचीन नाम है। सभी को पता है, एक यहां पर राजा रहते थे परीक्षित, याद रखिएगा सांप काटने से मृत्यु हुई, जन्मे ने बाद में यज्ञ किया सांपों का, दोस्तों सांपों के दमन के लिए, सांपों के दमन के लिए यहां पर एक हवन किया गया, इसीलिए सपर्दनम बोला गया। सर्पों का दमन करने का यज्ञ सपर्दनम कहलाया था, इसलिए इसका नाम क्या, सफीदों पड़ा था। ये चारों चीजें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद यहां पर मैं किसकी बात करने वाला हूं, यहां पर मैं गठन की बात करूंगा, क्षेत्रफल की बात करूंगा, एक बार इसे नोट कर लीजिएगा, फिर आगे बढ़ूंगा।
ठीक है, नोट कर लिया होगा, आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों प्रश्न क्या बनेगा? प्रश्न बनेगा, बताइए इसका गठन कब हुआ? इसका गठन कब हुआ? तो सभी विद्यार्थियों को पता होगा, इसका गठन दोस्तों 1 नवंबर 1966 को हुआ था। कब हुआ था प्यारे विद्यार्थियों? 1 नवंबर 1966 को हुआ था। जब हरियाणा का गठन हुआ उस समय हरियाणा में 7 जिले थे। 7 जिले कौन से? अंबाला था, करनाल था, जींद था, हिसार था, रोहतक था, गुरुग्राम था, महेंद्रगढ़ था। 7 जिले थे। सभी विद्यार्थियों को यह भी पता होगा कि उन 7 में जो सबसे बड़ा था वो हिसार था। याद रखिएगा, उन 7 में सबसे बड़ा कौन सा था? हिसार था। उन 7 में जो सबसे छोटा था दोस्तों, गठन के समय सबसे छोटा जिला कौन सा था? जींद था। चलो आगे बात कर लेते हैं, जब क्षेत्रफल के अंदर ये चीजें पढ़ेंगे तो आइए बात करते हैं क्षेत्रफल की। अगर इसके क्षेत्रफल की बात की जाए तो जींद का क्षेत्रफल आता है 2702 वर्ग किलोमीटर। कितना आता है? 2702 वर्ग किलोमीटर है। याद रखिएगा, यहां से 2-3 पॉइंट बनेंगे। एक पॉइंट तो बनेगा गठन के समय सबसे छोटा जिला। याद रखिए, गठन के समय सबसे छोटा जिला था, ये सबसे छोटा जिला था। पहला प्रश्न तो यहां से बन गया। दूसरा प्रश्न क्या बनेगा? याद रखिएगा, जैसे अगर मैं हिसार की बात करूं, बात करता हूं यहां से किसकी? हिसार की। तो दोस्तों याद रखिए, हिसार से हिसार का गठन 1966 में हुआ, लेकिन बाद में दोस्तों उससे कौन सा जिला निकल गया? सिरसा निकल गया, फतेहाबाद निकल गया, भिवानी निकल गया और भिवानी से बाद में चरखी दादरी निकला। गुरुग्राम की बात करूं, फरीदाबाद निकला, पलवल निकला, नूह निकला, रेवाड़ी, ये सारे किससे निकले हुए हैं? गुरुग्राम से निकले हुए हैं। रोहतक से बात करूं, सोनीपत है, झज्जर है, दोस्तों ये सारे किससे निकले हैं? रोहतक से निकले हैं। अगर हम बात करें करनाल से, करनाल से पानीपत निकला है दोस्तों, यहां से कैथल निकला, काफी जिले निकले। अगर बात करें अंबाला से, तो अंबाला दोस्तों ये कुरुक्षेत्र है, यमुनानगर, पंचकुला, सारे किससे निकले? अंबाला से। तो दोस्तों आप सभी को पता है सभी जिलों का बाद में विभाजन हुआ था, लेकिन जींद एक ऐसा हरियाणा का ऐसा जिला है जिसमें गठन से लेकर अब तक कोई भी विभाजन नहीं हुआ है। याद रखिएगा, यहां पर मैं एक नोट डालकर प्रश्न बना देता हूं, गठन से लेकर, याद रखिएगा, गठन से गठन से अब तक, गठन से अब तक इसमें कोई भी विभाजन नहीं हुआ है, इसमें कोई भी विभाजन नहीं हुआ है प्यारे विद्यार्थियों, कोई भी विभाजन नहीं हुआ है अब तक, इससे कोई भी नहीं नया जिला नहीं बनाया गया, विभाजन नहीं हुआ। अगला प्रश्न क्या बनेगा? दो प्रश्न तो हमने देख लिए, गठन के समय सबसे छोटा था और बाद में इसमें कोई भी विभाजन नहीं किया गया। दो प्रश्न बन गए, क्षेत्रफल का और गठन का। अब दोस्तों यहां से एक प्रश्न शानदार और बन सकता है, वो प्रश्न है क्या, वो सारी यहां पर बात करने वाला हूं। अब देखिएगा, यहां से प्रश्न ये बन सकता है कि बताइए जींद किस मंडल में आता है। जींद के दोस्तों यहां पर मैं मंडल 3-4 प्रश्न बनाऊंगा अलग-अलग प्रकार के। अब मैं मंडल की बात कर रहा हूं दोस्तों, किसकी बात कर रहा हूं? मंडल की। अब दोस्तों जींद को लेकर अगर एक बढ़िया सा प्रश्न पूछ लिया जाए तो मेरे को पता है ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज होंगे, ज्यादातर बच्चे कंफ्यूज होंगे और वो कंफ्यूजिंग वाला प्रश्न यहां पर मैं आपको बता दूंगा।
वो सारे के सारे यहां पर मैं आपको प्रश्न बताऊंगा दोस्तों। अब बात करते हैं मंडल की। आप सभी विद्यार्थियों को पता है कि जो जींद है वो किस मंडल में आता है, हिसार मंडल में आता है। इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि ये हिसार मंडल में नहीं आता, मतलब ये हिसार मंडल में आता है, सभी बच्चों को अच्छे तरीके से पता होगा। दोस्तों दो तरीके के प्रश्न बनेंगे, याद रखिए। पहला, प्रशासनिक रूप से जींद किस मंडल का हिस्सा है, तो पहला प्रश्न तो ये बन गया, ठीक है। दूसरे प्रश्न की बात करूं तो अगर हम पुलिस जिलों की बात करें, जींद एक पुलिस जिला भी है, प्रशासनिक जिला भी है। अगर यहां से प्रश्न बनाऊं कि दोस्तों जो ये जींद है ये पुलिस जिलों की दृष्टि से हरियाणा की किस पुलिस रेंज में आता है, तो हिसार पुलिस रेंज हो जाएगा। तब कौन सा हो जाएगा, हिसार पुलिस रेंज। और मंडल पूछ लिया प्रशासनिक रूप से तो हिसार मंडल है। लेकिन जो तीसरा प्रश्न बनेगा वो सबसे अलग प्रश्न है। वो प्रश्न क्या आप सभी को पता है, हरियाणा के अंदर दोस्तों बिजली वितरण करने की जो कंपनियां हैं वो दो है। एक तो है उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम, एक है दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम। मतलब हरियाणा में बिजली को जो वितरण करने का, मतलब बिजली को लोगों को बांटने का जो कार्य करती है वो दो कंपनियां हैं, उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम और दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम। दोस्तों याद रखिए दोनों के अंदर 11-11 जिले आते हैं। जो उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम है उसका मुख्यालय तो है पंचकुला में, जबकि दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम है उसका मुख्यालय कहां पड़ता है, तो बता देना उसका मुख्यालय पड़ता है हिसार में। अब दोस्तों अगर यह पूछ लिया जाए कि बताइए जींद जिले में बिजली वितरण करने का कार्य कौन सी कंपनी करती है, उत्तरी हरियाणा वाली या दक्षिणी हरियाणा वाली? या दोस्तों मैं ये पूछ सकता हूं निम्नलिखित में से कौन सा जिला, यह भी पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंतर्गत नहीं आता। अगर वहां पर जींद दे दिया तो जींद के ऊपर कोई आंसर टिक नहीं करेगा। कारण उसका क्या है? उसका कारण है क्योंकि जींद का ज्यादातर जुड़ाव हिसार के साथ है। जब भी मंडल की बात आती है, पुलिस रेंज की बात आती है, तो दोस्तों याद रखिएगा जींद हमेशा हिसार से जुड़ा हुआ पाता है। तो एक प्रश्न दोस्तों यहां से मैं आपको बता देता हूं, एक तो है उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम, विद्युत वितरण निगम भी बोल सकते हो, उत्तरी हर, उत्तरी हरियाणा विद्युत वितरण बिजली वितरण निगम, और एक आता है दक्षिणी हरियाणा बिजली वितरण निगम। दोस्तों दो हैं, इन दोनों के अंदर 11-11 जिले आते हैं। अगर मैं उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम की बात करूं तो पंचकुला है दोस्तों, अंबाला मंडल पूरा आ जाएगा, अंबाला का अंबाला मंडल है वो पूरा का पूरा। करनाल मंडल भी उत्तरी हरियाणा में, उत्तरी उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम में पूरा आता है। तो याद रखिए उत्तरी हरियाणा की बात करूं तो अंबाला मंडल पूरा आएगा। अंबाला मंडल में टोटल कितने जिले हैं? चार जिले हैं। करनाल मंडल भी इसमें पूरा आ जाएगा। करनाल मंडल में टोटल कितने जिले हैं? तीन जिले हैं। चार तीन सात। अब चार जिले और कौन से आएंगे दोस्तों?
चार जिले और कौन से आएंगे? तो आप सभी को पता है एक हमारा कौन सा आएगा दोस्तों, याद रखिएगा रोहतक आता है। कौन सा आता है? सोनीपत आता है। इसके अलावा और कौन सा आता है दोस्तों? तो आप सभी को पता होगा एक हमारा झज्जर भी इसी के अंदर आता है। किस में आता है? झज्जर भी इसी में आता है। तो जो रोहतक हमारा मंडल है, रोहतक मंडल है, इस रोहतक मंडल के याद रखिए अंबाला जिला, अंबाला मंडल पूरा का पूरा, करनाल मंडल पूरा का पूरा इसमें आता है। जबकि रोहतक मंडल के भिवानी और चरखी दादरी दो जिलों को छोड़ दो, रोहतक, झज्जर और सोनीपत, ये तीन जिले उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंतर्गत आते हैं। और दोस्तों जो हिसार मंडल है, इस हिसार मंडल का एकमात्र जिला जींद है जो उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंतर्गत आता है। अब देख सकते हैं चार और तीन सात, सात और तीन दस और एक ग्यारह, ग्यारह जिले तो हैं उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम के अधीन। इन ग्यारह जिलों में जो बिजली सप्लाई करने का कार्य है, बिजली वितरण करने का जो कार्य है, इस उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम का है। अगर यहां पर मैं बात करूं दक्षिणी हरियाणा की, तो दोस्तों याद रखिए पूरा का पूरा फरीदाबाद मंडल, पूरा का पूरा गुरुग्राम मंडल, दोनों में टोटल तीन तीन जिले हैं, कितने हो गए? छह। हिसार मंडल में जींद को छोड़ दो, बाकी आप तीन जिलों को उठा लो तो छह और तीन नौ हो गए। अब दोस्तों दो कौन से बच गए? तो रोहतक मंडल के भिवानी और चरखी दादरी बच गए। टोटल ग्यारह जिले पूरे हो गए। यही प्रश्न है जो कंफ्यूज करता है कि बताइए जींद जो बिजली वितरण निगम है उसके अंतर्गत बात करें तो किस विद्युत निगम के अंतर्गत आता है, तो आपको याद रखना है। यह तो हमने बात की है दोस्तों, कॉमन बातें हैं जो परीक्षा में डायरेक्ट पूछ ली जाती है। अब दोस्तों हम हरियाणा का जींद के भौगोलिक स्थिति की यहां पर बात करने जा रहा हूं, ध्यान से सुनते जाइएगा। आइए बात करते हैं किसकी, अब बात करते हैं प्यारे विद्यार्थियों जींद की। आइए देखते हैं जींद से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं। ये लो जींद, और जींद से हम प्रश्न बनाएंगे। जींद की प्रश्न की बात करूं तो सबसे पहला प्रश्न बनेगा कि जींद है दोस्तों ये कौन-कौन से जिलों के साथ सीमा बनाता है, तो याद रखिएगा यह हरियाणा के तो फतेहाबाद के साथ सीमा बनाता है, इसके अलावा दोस्तों हिसार के साथ भी सीमा बनाता है, इसके अलावा दोस्तों रोहतक से भी सीमा बनाता है, इसके अलावा सोनीपत से भी सीमा बनाता है, इसके अलावा पानीपत से भी सीमा बनाता है, इसके अलावा करनाल से भी सीमा बनाता है, और इसके अलावा दोस्तों कैथल से भी सीमा बनाता है। तो याद रखिए हरियाणा के टोटल जिले काउंट कर सकते हो, तीन ऊपर वाले, तीन छह और एक सात, मतलब कि यह हरियाणा के कितने जिलों के साथ सीमा बनाता है, तो हरियाणा के सात जिलों के साथ सीमा बनाता है। हरियाणा में सर्वाधिक जिलों के साथ सीमा बनाने वाला जींद है, इसीलिए दोस्तों याद रखिए सर्वाधिक जिले लिख रहा हूं, हरियाणा के सर्वाधिक जिलों से सीमा बनाने वाला जिला जींद है, इसीलिए इसे हरियाणा का हृदय कहते हैं, इसीलिए इसे हरियाणा का हृदय कहते हैं। तो दोस्तों यहां से एक प्रश्न और बनेगा कि गुरुजी ये सिर्फ हरियाणा के जिलों के साथ ही सीमा बनाता है या पंजाब वालों के साथ भी सीमा बनाता है? दोस्तों जब भी आपने पढ़ा तो आपने हमेशा यही कहा कि यह संगरूर के साथ सीमा बनाता है। नहीं दोस्तों, याद रखिए जींद जिला पंजाब के दो जिलों के साथ सीमा बनाता है, और वो कौन से हैं तो बता देना, पंजाब के संगरूर के साथ भी सीमा बनाता है और ये पटियाला के साथ भी सीमा बनाता है। अगर आपसे नॉर्मल सा प्रश्न आए कि बताइए जींद हरियाणा के कितने जिलों के साथ सीमा बनाता है, तो सात है, इसीलिए इसे हरियाणा का हृदय भी कहते हैं। अगर आपसे यह पूछ लिया गया कि बताइए जो ये जींद जिला है ये कुल कितने जिलों से साथ सीमा बनाता है, तो कहीं जगह आठ दे रखा होगा, आठ नहीं दोस्तों नौ जिलों के साथ सीमा बनाता है। आप मानचित्र है जो भारत का उसको देख सकते हैं, उसे खोलना आपको पता चल जाएगा अच्छे तरीके से कि जींद किन किन जिलों के साथ सीमा बना रहा है, हरियाणा के साथ और दो पटियाला और संगरूर के साथ, तो नौ जिलों के साथ सीमा बनाता है। याद रखिए जब भी मैं भौगोलिक स्थिति पढ़ाता हूं किसी जिले की, तो मैंने बार बार कहा है भूगोल में मैंने आपको बहुत सारे टॉपिक पढ़ाए, उन सभी टॉपिकों से एक एक दो दो प्रश्न हर जिले में ऐड होंगे। पहला सामान्य परिचय से हमारा प्रश्न ऐड हो गया दोस्तों, सामान्य परिचय का टॉपिक कंप्लीट। अब बात करते हैं दूसरा प्रश्न कहां से बनेगा। दूसरा प्रश्न हम बनाते हैं किस भौतिक प्रदेश में स्थित है। आप सभी को पता है हरियाणा को टोटल पांच भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। कितने में? पांच में। पांच कौन कौन से हैं? मैंने कहा शिवालिक, अरावली जो हमारा मरुस्थलीय इलाका है, तीन भौतिक प्रदेश हो गए। एक पिडमांट आता है अरावली की पहाड़ियों में दोस्तों, चार हो गए। पांचवा हमारा कौन सा है? तो याद रखिएगा पांचवा हमारा जो भौतिक प्रदेश है वो है बांगर क्षेत्र। बांगर का मतलब जो जलोढ़ मिट्टी का मैदान है। तो याद रखिए दोस्तों जींद जिला किस भौतिक प्रदेश में पड़ता है? तो बांगर भौतिक प्रदेश में पड़ता है। किस भौतिक प्रदेश में है? तो बता देना बांगर भौतिक प्रदेश के अंदर ये जिला पड़ता है। ये बात आपको अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए। जब बांगर में पड़ता है, हमने भौतिक प्रदेश यहां पर देख लिया। अब यहां पर हम बात करने वाले हैं कि गुरुजी आपने भौतिक प्रदेश बताया, अब हमें मिट्टी भी तो बताओ कि यहां पर मृदा कौन सी पाई जाती है। मिट्टी दोस्तों बांगर मिट्टी कौन सी होती है? बांगर और खादर दो प्रकार की मिट्टियां होती है, और बांगर और खादर याद रखिएगा जलोढ़ मिट्टी का ही प्रकार होता है। मतलब कि जींद जिले के अंदर दोस्तों जलोढ़ मृदा पाई जाती है। कौन सी मृदा पाई जाती है? जलोढ़ मृदा। और जलोढ़ मृदा की याद रखिएगा, जलोढ़ मृदा के दो भाग होते हैं। एक भाग तो होता है बांगर, एक तो होता है बांगर मिट्टी और एक होता है खादर मिट्टी। बांगर मिट्टी और खादर मिट्टी में अंतर क्या है दोस्तों? खादर मिट्टी किसे कहते हैं? ऐसा क्षेत्र जहां पर नदियों के द्वारा हर साल बाढ़ लाई जाती है और एक नई मिट्टी की परत बिछा दी जाती है, उस नई मिट्टी को खादर बोले जाते हैं। मतलब हमेशा खादर मिट्टी नदियों के तटों के साथ साथ फैली हुई मिलेगी, नई मिट्टी होती है। बांगर का मतलब होता है पुरानी जलोढ़ मिट्टी। दोस्तों याद रखिए जींद के अंदर कौन सी मिट्टी मिलेगी आपको? बांगर मिट्टी मिलेगी, या बोल सकते हो जलोढ़ मृदा मिलेगी। दोस्तों अब आप कहोगे सर जी हरियाणा में फिर खादर मिट्टी कहाँ है? तो दोस्तों स्पष्ट सी बात याद रखिए, हरियाणा में मुख्यतः जो नदियां हैं, मुख्य फेमस, मैं ये नहीं कहता हरियाणा में सारी नदियां, हरियाणा में प्रसिद्ध नदी कौन सी है? तो सबसे प्रसिद्ध बारामासी नदी यमुना नदी है। तो खादर मिट्टी इस इसके साथ पाई जाएगी।
दूसरा प्रश्न दोस्तों, घग्गर नदी भी, भी काफी बरसात के समय पानी आता है तो घग्गर के साथ साथ भी ये मिट्टी पाई जाती है। दोनों प्रश्न आपको याद रखने हैं। इसीलिए अब की बार ये जो परीक्षा हुई थी इसमें ये पूछ लिया गया कि भोपाल सिंह खदरी, दोस्तों वैसे तो ये कोई प्रश्न नहीं है, आपसे ये पूछा भोपाल सिंह खदरी में जो खदरी शब्द है इसका क्या अभिप्राय है। प्रश्न इसी प्रकार का पूछा गया था, क्या ये एक जाति है, क्या ये समुदाय को अंकित करता है या ये खादर क्षेत्र को सूचित करता है। याद रखिएगा ये खादर क्षेत्र को ही सूचित करता है, ये आपको मैं बता देता हूं, क्योंकि खदरी नहीं होता, खत्री होता है। खदरी कोई समुदाय नहीं है, कोई जाति नहीं, खत्री होता है। तो यहां पर खादर क्षेत्र से संबंधित होने के कारण इन्होंने खदरी लगाया। तो ये आपको बता दिया। पहला हमने भूगोल के अंदर एक सामान्य परिचय से उठाया, दूसरा प्रश्न हमने भौतिक प्रदेश से उठाया, तीसरा हमने मृदा से उठाया। दोस्तों बांगर मिट्टी हमेशा कहां पर मिलती है? जहां पर नदियों का पानी लगता है। तो अगला प्रश्न ये बनेगा, क्या गुरुदेव ये बताइए हमें यहां पर कोई नदी बहती है क्या? याद रखिएगा नदी की बात की जाए तो जींद से कोई भी नदी नहीं गुजरती। दोस्तों यहां पर कोई भी नदी नहीं है और जींद के अंदर न ही कोई झील है, न ही कोई झील है, मतलब नदी और झील के टॉपिक से हमारा कोई भी प्रश्न नहीं बनेगा। अगला और प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न और क्या बन सकता है? अगला प्रश्न बनता है कि गुरुजी ये बताओ, जब नदी नहीं है, झील नहीं है, तो यहां पर सिंचाई किसके द्वारा होती है? सिंचाई किसके द्वारा होती है? तो याद रखिएगा दोस्तों, यहां पर सिंचाई पश्चिमी यमुना नहर के द्वारा होती है। यहां पर सिंचाई करने का कार्य है वो पश्चिमी यमुना नहर करती है। कौन करती है? पश्चिमी यमुना नहर। पहला प्रश्न, इसे सिंचाई करने का कार्य कौन करती है? पश्चिमी यमुना नहर कर रही है सिंचाई करने का कार्य। दूसरी बात दोस्तों, पश्चिमी यमुना नहर और जो हमारी भाखड़ा नहर है, इन दोनों का जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है, इन दोनों को जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। याद रखिए, नोट करके लिख लेना अच्छे तरीके से कि पश्चिमी यमुना नहर और भाखड़ा नहर, इन दोनों को जोड़ने के लिए दो लिंक नहर बनाई गई है। और वो लिंक नहर कौन सी है? एक है बरवाड़ा लिंक नहर। दोस्तों कौन सी? बरवाड़ा लिंक नहर। और एक लिंक नहर आती है नरवाना लिंक नहर। कौन सी आती है? नरवाना लिंक नहर। तो आपके सामने यहां पर तीन नहरों का नाम बता दिया। यहां पर सिंचाई करने का कार्य पश्चिमी यमुना नहर, बरवाड़ा लिंक नहर और यहां पर नरवाना लिंक नहर करती है। यह बात आपको अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए। अब आप कहोगे सर जी जब यहां पर सिंचाई हो गई, जब यहां पर सिंचाई हो गई तो ये किस फसल के अंदर अग्रणी स्थान रखता है? प्यारे दोस्तों अगर मैं यहां पर कृषि की बात करता हूं, यहां पर कृषि की बात करूं तो याद रखिएगा जींद जिले में कौन सी फसल बढ़िया होती है? गेहूं की फसल बढ़िया होती है, लेकिन गेहूं के अंदर पहला स्थान सिरसा का है। अगर मैं बात करूं दोस्तों चावल की, तो यहां पर चावल भी बहुत अच्छा होता है। चावल के ऊपर मैंने गोला बना दिया। गोला क्यों बनाया आप सभी को याद रखिए, बिल याद रखिएगा दोस्तों, अगर आपसे यह पूछ लिया जाए कि चावल पर मैंने गोला लगाया क्यों लगाया, इसका कारण है आपसे अगर यह पूछा जाए बताओ हरियाणा में चावल का कटोरा किसे कहा जाता है, तो सभी को पता है चावल का कटोरा करनाल को कहते हैं। लेकिन संयुक्त रूप से चावल का कटोरा किसे कहा जाता है, तो संयुक्त रूप से चावल का कटोरा हरियाणा में चार जिलों को कहते हैं। संयुक्त रूप से चावल का कटोरा ऊपर लिख देता हूं दोस्तों, संयुक्त रूप से, किस रूप से, संयुक्त रूप से, ऊपर लिख भी देता हूं, संयुक्त रूप से चावल का कटोरा किसे कहा जाता है, तो हरियाणा में चार जिले हैं प्यारे विद्यार्थियों। वो चार जिले कौन से हैं, एक तो हमारा जींद ही हो गया, एक दोस्तों करनाल हो गया, कौन सा हो गया, करनाल हो गया, एक सभी को पता है कैथल हो गया, कौन सा हो गया प्यारे विद्यार्थियों, कैथल हो गया, एक कौन सा आता है, कुरुक्षेत्र हो गया, एक कौन सा हो गया, कुरुक्षेत्र। तो इन चार जिलों को संयुक्त रूप से चावल का कटोरा भी कहा जाता है। ठीक है, कटोरी सोनीपत है, अच्छा भी कटोरी सोनीपत है। तो दोस्तों याद रखिएगा, यहां पर मैंने आपको सारी की सारी बात बता दी है। यहां पर मैंने कृषि की बात कर ली, सिंचाई की बात कर ली, नदी झील की बात कर ली, यहां पर मृदा की, या भौतिक प्रदेश, या हमने सामान्य परिचय की बात की। तो लगभग यहां पर कह सकता हूं एक दो तीन चार पांच छह सात, सात भूगोल के टॉपिकों को मैंने यहां पर कवर कर दिया है। अभी चार पांच और बचते हैं, उन चार पांच पर भी जिक्र करूंगा। एक बार इसे नोट कीजिएगा, नोट कीजिएगा जल्द से जल्द, नोट कर लिया होगा, आगे बढ़ता हूं। अब बात करते हैं कुछ और टॉपिक हैं, भूगोल के ही कुछ और टॉपिकों से प्रश्न यहां से बन सकते हैं, और वो प्रश्न कहां से बनेंगे उन सभी के ऊपर नजर डाल लेते हैं। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या बन सकता है। दोस्तों हमने ये सात टॉपिक पढ़े। अब एक चीज देखिए, मैंने कृषि की बात कर ली, अब यहां पर एक बार हम खनिज की बात करें तो जींद के अंदर मुख्यतः कोई खनिज नहीं है। खनिज के ऊपर तो दोस्तों मैं काटा ही मारूंगा, क्योंकि जींद के अंदर कोई भी प्रसिद्ध खनिज नहीं पाया जाता, ये आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। अब दोस्तों यहां पर हम किसकी बात करेंगे, उद्योग धंधों की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, उद्योग धंधों की। अगर उद्योग धंधों की बात करूं तो मुख्यतः यहां पर कौन सा उद्योग धंधा विकसित हुआ है, जो चमड़े से संबंधित उद्योग धंधे होते हैं वो जींद जिले के अंदर विकसित हुए। आपसे यह पूछा जाए कि बताइए जींद जिले में, जैसे आपसे पूछा जाए सैनिटरी उद्योग कहां विकसित हुआ, बहादुरगढ़ में। मिक्सी उद्योग कहां विकसित हुआ, आप कहोगे अंबाला में। आपसे पूछा जाए पेपर सिटी कहां है, तो आप कहोगे यमुनानगर है। उसी प्रकार चमड़े से संबंधित जो उद्योग हैं वो दोस्तों कहां विकसित हुआ है, जींद में। दूसरा दोस्तों और यहां पर कौन सा है, तो याद रखिएगा कृषि से संबंधित जो उपकरण होते हैं, कृषि उपकरण बनाने के जो उद्योग हैं वो यहां पर विकसित हुए हैं। कृषि उपकरण बनाने के जो उद्योग है वो भी यहां पर विकसित हुए हैं। तो उद्योग धंधों में ये दो उद्योग यहां पर विकसित हुए। अब दोस्तों याद रखिए, मैंने कृषि की बात करी, खनिज पाए नहीं जाते, और तीसरा यहां पर मैंने आपको बता दिया कि उद्योग कौन से हैं। जब दोस्तों उद्योग और कृषि दोनों की बात आ गई, जब कृषि उपकरणों को हमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाना है या हमें फसल एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जानी है, तो हमें परिवहन की आवश्यकता पड़ेगी। अब चलते हैं परिवहन टॉपिक में, और परिवहन टॉपिक की बात करूं तो याद रखिएगा हमसे सिर्फ इतना पूछा जाएगा, बताइए जींद से कौन कौन से एनएच गुजरते हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा जींद से तीन एनएच गुजरते हैं। एक तो है दोस्तों एक कौन सा एक सौ बावन? अंबाला टू नरवाना। दोस्तों एक सौ बावन कौन सा है तो बता देना, अंबाला टू नरवाना। कौन सा है? अंबाला टू नरवाना। दूसरा अगर मैं बात करूं दोस्तों तो दूसरा कौन सा आता है तो याद रखिएगा एन एच बावन आता है। एन एच बावन की बात की जाए तो ये दोस्तों नरवाना टू राजगढ़ है। ये कहां पर है? नरवाना टू राजगढ़। राजगढ़ कहां पड़ता है? चूरू में पड़ता है, राजस्थान के अंदर। अब बात करते हैं गुरुजी तीसरा कौन सा रह गया, तो तीसरा याद रखिएगा एन एच तीन सौ बावन। कौन सा है? एन एच तीन सौ बावन। और तीन सौ बावन कहां पड़ता है तो बता देना नरवाना टू बावल। दोस्तों कहां पड़ता है? नरवाना टू बावल पड़ता है। ये बावल कहां है? रेवाड़ी के अंदर है। बावल कहां है? रेवाड़ी के अंदर है। दोस्तों यहां से प्रश्न क्या बनेगा, ये एन एच तीन सौ बावन हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। याद रखिए प्रश्न मैंने जब आपको परिवहन पढ़ाया था तो मैंने आपको यह कहा था कि हरियाणा में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच नाइन है, जिसकी लंबाई कितनी है? मैंने कहा दो सौ पिचासी पॉइंट आठ सौ पचास किलोमीटर है, मतलब लगभग मैं कह सकता हूं दो सौ छियासी किलोमीटर के लगभग है। लेकिन दोस्तों याद रखिए वो हरियाणा से बाहर भी जाता है, हरियाणा से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। हरियाणा में सबसे बिजी पूछे तो एन एच अड़तालीस आ जाएगा, जो हमें दिल्ली से सीधा चेन्नई से जोड़ता है। ठीक है, अगर प्रश्न ये बन जाए कि पूर्णतः हरियाणा में स्थित, मतलब पूरा का पूरा हरियाणा में स्थित सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग, तो दोस्तों एन एच तीन सौ बावन होगा। यहां पर लिख भी देता हूं, पूर्णतः हरियाणा में, पूर्णतः हरियाणा में स्थित सबसे लंबा, याद रखिए पूर्णतः हरियाणा में स्थित सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, पूर्णतः हरियाणा में स्थित सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग यही है दोस्तों। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब हमने यहां पर राष्ट्रीय राजमार्गों की भी बात कर ली, शायद ही एनएच से हमारा कोई प्रश्न रहा होगा, तो हमने यहां पर परिवहन, उद्योग धंधा और खनिज तीनों की बात की। अब दोस्तों अगर बात करता हूं मैं किसकी, अगर मैं बात करूं इसी जींद की, तो जींद से एक प्रश्न और बन सकता है। एक प्रश्न क्या बन सकता है, तो दोस्तों आपसे वो प्रश्न पूछ लेता हूं। आपसे अगर ये पूछा जाए कि सर जी, आपसे मैं पूछता हूं कि आप बताओ विद्यार्थियों कि हरियाणा के अंदर पक्की सड़कों की सर्वाधिक लंबाई कहां है जनसंख्या के हिसाब से, तो इतने दिन तो हम कहां कहते थे, भिवानी में कहते थे, फिर हम दोस्तों कहते थे फरीदाबाद में जनसंख्या के हिसाब से कम है। अगर दोस्तों पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व की बात की जाए तो पक्की सड़कों का सर्वाधिक घनत्व अंबाला में है, जबकि पक्की सड़कों का सबसे कम घनत्व जींद में है। याद रखिएगा सड़कों का, पक्की सड़कों की बात की जाए तो याद रखिएगा पक्की सड़कों का, पक्की सड़कों का जो सबसे कम घनत्व है, न्यूनतम घनत्व है, कौन सा दोस्तों न्यूनतम घनत्व है? ये न्यूनतम घनत्व कहां है तो ये भी बता देना जींद के अंदर है। कहां पर है? पक्की सड़कों का न्यूनतम घनत्व जींद के अंदर है, जबकि पक्की सड़कों का न्यून सर्वाधिक घनत्व अंबाला के अंदर है दोस्तों, अंबाला में। सर्वाधिक कच्ची सड़कों की लंबाई कहां है? पंचकूला के अंदर है। तो ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, जींद से और प्रश्न क्या बन सकते हैं।
अब दोस्तों जनसंख्या वाले टॉपिक से कोई खास प्रश्न यहां पर नहीं बनता। जनसंख्या के अंदर बात करूं तो ना तो सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों में है, ना न्यूनतम जनसंख्या वाले जिलों में है। सर्वाधिक साक्षरता में शामिल नहीं है, न्यूनतम साक्षरता में नहीं है। सर्वाधिक लिंगानुपात न्यूनतम लिंगानुपात में नहीं है। सर्वाधिक दस के वृद्धि दर और न्यूनतम वृद्धि दर में शामिल नहीं है। सर्वाधिक की बात की जाए दोस्तों और क्या है, तो हम बात करते हैं जनघनत्व की, उनमें भी ये शामिल नहीं है। मतलब कि जनसंख्या वाले टॉपिक से यहां से कोई प्रश्न नहीं बनेंगे। प्रश्न बनेंगे तो प्रश्न कहां से बनेंगे, ऊर्जा वाले टॉपिक से बनेंगे। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, यहां पर एक गांव है कौन सा, पिल्लू खेड़ा। और पिल्लू खेड़ा क्यों फेमस है, क्योंकि यहां पर दोस्तों आपको मैंने पहले ही आपको बताया था, जो मुर्गियां होती है, मुर्गे होते हैं, इनकी बीट से, याद रखिएगा, इनकी बीट से जो गैस बनाने का, बिजली बनाने का जो संयंत्र है, मतलब कि बायोगैस संयंत्र है, वो हरियाणा में पहला कहां है, मुर्गी की बीट से गैस बनाने या बिजली बनाने का जो पहला संयंत्र है हरियाणा का, वो पिल्लू खेड़ा गांव के अंदर पड़ता है, जो जींद जिले में है। अब दोस्तों याद रखिए, अगर पिल्लू खेड़ा नहीं मिलता तो मोरखी गांव मिल सकता है। कौन सा गांव मिल सकता है, मोरखी गांव मिल सकता है। रानी पूछ रहे हैं गुरुजी आपकी किताब सोना मिल जाएगी। अरे मेरी किताब पूरे हरियाणा में मिलेगी, चिंता मत करो, आने दो, आते ही आपके सामने दोनों किताबें लेकर आऊंगा। दोनों किताबों की क्या उपयोगिता है वो सारी की सारी बातें आपके सामने करूंगा, आने दो, इंतजार करो, थोड़ा धैर्य बनाकर। तो दोस्तों ऊर्जा वाले टॉपिक से क्या प्रश्न बनेंगे वो मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों और टॉपिक कौन से हैं, अभी सात टॉपिक पिछले पेज पर बात की, आठवां टॉपिक, नौवां टॉपिक, दसवां टॉपिक, ग्यारहवां टॉपिक हमने कवर किया। अब दोस्तों दो टॉपिक और खींचेंगे हम, एक या दो टॉपिक और देखेंगे। वो टॉपिक क्या है, एक टॉपिक और देख लेते हैं खास, दूसरे टॉपिक से इतना कोई महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है। आइए बात करते हैं कौन सा टॉपिक है। तो सभी विद्यार्थियों को एक चीज का पता होना चाहिए अच्छे तरीके से। दोस्तों अगर हम पशुपालन टॉपिक में जाते हैं तो सभी को पता है हरियाणा के अंदर जो सबसे प्रसिद्ध नस्ल है भैंस की, वो कौन सी है, मुर्रा भैंस है। कौन सी है, मुर्रा भैंस। अगर आपसे यह पूछा जाए हरियाणा में सर्वाधिक भैंसें किस जिले में हैं, हम कहते हैं हिसार में है, लेकिन मुर्रा भैंस की सर्वाधिक संख्या किस जिले के अंदर है, तो याद रखिएगा दोस्तों मुर्रा भैंस की जो सर्वाधिक संख्या है वो कहां है, याद रखिएगा जींद के अंदर यह सर्वाधिक इन्हीं मुर्रा भैंस की संख्या, इसीलिए हरियाणा के जींद को दोस्तों दुग्ध नगरी मतलब कि दूध नगरी कहा जाता है। दोस्तों दुग्ध नगरी से एक प्रश्न और याद आ गया, और वो प्रश्न क्या है, याद रखिए हरियाणा का पहला विट्टा का प्लांट, विट्टा विट्टा दूध का प्लांट, याद रखिए हरियाणा में पहला विट्टा दूध प्लांट भी कहां स्थापित किया गया है, तो हरियाणा में पहला विट्टा दूध का प्लांट भी प्यारे दोस्तों यहीं पर स्थापित किया गया है। यह आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, तो आपने याद कर लिया होगा अच्छे तरीके से। आगे बढ़ता हूं। सर जी तावड़े में, तावड़ों में भी अवेलेबल करना, अरे सारी जगह उपलब्ध हो जाएगी, चिंता क्यों करते हो। ये मैंने भौगोलिक परिदृश्य सारा पढ़ा दिया है, अब इतिहास की ओर जाएंगे, एक बार इसे नोट कीजिएगा, क्या आनंद आ रहा है, अच्छे तरीके से नोट करते जाइएगा अच्छे तरीके से।
नोट कर रहे होंगे, साथ साथ आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने प्यारे दोस्तों किसकी बात की, सामान्य परिचय की बात कर ली हमने। पहले हमने ये देखा नामकरण, एक बार दोहरा देता हूं, अच्छे तरीके से याद रहेगा। नामकरण जयंती देवी का नाम, उपनाम हरियाणा का हृदय और दोस्तों दुग्ध नगरी कहा जाता है। मैंने फिर बताया आपको तहसील कौन सी है, तो पिल्लू खेड़ा तो है इसकी उप तहसील। अगर तहसील की बात की जाए जींद है, नरवाना है, जुलाना है, सफीदों है, उचाना है, अलेवा है। इसके अलावा बात करें गठन मैंने बताया 1966 में हुआ। उस समय गठन के समय हरियाणा का सबसे छोटा जिला था। यह हरियाणा का एकमात्र ऐसा जिला है जिसकी बात की जाए तो गठन से लेकर अब तक इसमें कोई भी विभाजन नहीं हुआ है। बाकी जितने भी जिले थे उन सभी में विभाजन हुआ था। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों तो एक बहुत ही शानदार प्रश्न बनता है <clears throat> मंडल का, वो मैंने आपको बताया था। मंडल से मैंने तीन प्रश्न अलग अलग बनाकर दिखाए। यह प्रशासनिक रूप से किस मंडल का भाग है, हिसार का। अगर पुलिस रेंज के हिसाब से देखें तो भी हिसार के अंदर आता है, लेकिन अगर हम ऊर्जा की दृष्टि से देखें, बिजली वितरण करने की दृष्टि से देखें तो हिसार में शामिल नहीं होता। यह उचली उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंतर्गत आता है। फिर मैंने आपको यह बताया भौगोलिक स्थिति दोस्तों, सर्वाधिक जिले मतलब कुल नौ जिलों के साथ और हरियाणा के सात जिलों के साथ सीमा बनाता है। दूसरे प्रश्न की बात की जाए, मैंने कहा यहां कौन सा भौतिक प्रदेश है, मैंने कहा बांगर। बांगर से दोस्तों मिट्टी भी होती है तो मृदा की भी बात कर ली हमने। इसके अलावा बात करें नदी नहीं है, झील नहीं है। फिर दोस्तों मैं आपको एक एक करके कृषि पर लेकर गया। फिर यहां पर आप देख सके उद्योग धंधे, खनिज दोस्तों, यहां पर परिवहन की बात की। यहां पर मैंने हर एक टॉपिक को, पॉइंट को छूकर निकला हूं। अब दोस्तों यहां पर मैं बात करने वाला हूं किसकी, याद रखिए अब मैं बात करने वाला हूं यहां पर दोस्तों इतिहास की। हाँ, आइए बात करते हैं किसकी प्यारे दोस्तों, इतिहास की बात कर लेते हैं। इतिहास बहुत शानदार है इसका। अगर मैं इतिहास की बात करूं तो दोस्तों हम जब भी इतिहास पढ़ना शुरू करते हैं, क्या पढ़ना शुरू करते हैं, इतिहास। तो इतिहास से दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, हम हमेशा इतिहास को तीन भागों में बांटते आए हैं। तीन भाग कौन से हैं? एक हम कहते हैं प्राचीन इतिहास, एक मध्यकालीन इतिहास और एक इतिहास रहता है हमारा कौन सा, आधुनिक इतिहास। तीन प्रकार के इतिहास की मैं बात करता हूं। हम प्राचीन इतिहास की बात करेंगे तो जींद बिल्कुल हम पढ़ने वाले हैं। मध्यकालीन इतिहास की बात की जाए तो मध्यकालीन इतिहास में सिर्फ आपको मैं एक ही पॉइंट बताऊंगा फिरोज शाह तुगलक का, बाकी हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं है दोस्तों। फिर बात की जाए हमारे आधुनिक इतिहास, हाँ आधुनिक इतिहास से हमारे प्रश्न बनेंगे क्योंकि जींद भी आधुनिक दोस्तों, जब आधुनिक इतिहास पढ़ते हैं भारत का, उसमें जींद रियासत का कहीं ना कहीं इतिहास पढ़ा जाता है। तो आइए बात करते हैं, सबसे पहले मैं जींद के प्राचीन इतिहास के ऊपर नजर डाल देता हूं। जींद का प्राचीन इतिहास क्या रहा है दोस्तों? प्यारे दोस्तों जींद के अंदर याद रखिएगा यहां पर हड़प्पा काल के साक्ष्य मिले हैं। यहां से क्या मिले हैं? हड़प्पा काल के साक्ष्य मिले हैं। अब आप कहोगे सर जी हमने हड़प्पा काल के बारे में सुना कि कौन कौन से हड़प्पा कालीन स्थान है। आप कहोगे सर जी हमने बनावली सुना, हमने दोस्तों कुनाल सुना, हमने भिरडाना सुना। आप कहोगे सर जी सारे के सारे फतेहाबाद में है। राखी गड्डी सुना, आप कहोगे सर जी हिसार में पड़ता है। मिथाथल तिगड़ाना आप कहोगे सर जी भिवानी में है। फिर मैं कहूंगा दक्षखेड़ा हो गया। यहां दोस्तों मैं बात करता हूं किसकी, मैं बात करता हूं हमारे फरमाना की। आप कहोगे सर जी ये तो रोहतक में है। अगर मैं बात करूं बालू की, आप कहोगे सर जी कैथल में है। जींद में फिर कौन सा है? तो दोस्तों याद रखिएगा यहां पर अभी तक उत्खनन की कमी रही है, यहां पर खुदाई हुई नहीं है। जींद जिले में किसी स्थान पर खुदाई नहीं हुई है, स्पेशल किसी स्थान को ध्यान में रखते हुए। सबसे बड़ी बात याद रखिएगा, सबसे बड़ी बात क्या है, फिर हड़प्पा काल के साक्ष्य कैसे मिले? दोस्तों यहां पर हड़प्पा काल के साक्ष्यों की बात की जाए तो यहां से सिर्फ मिट्टी के बर्तन मिले हैं, वो सीधे ही यहां पर मिल गए। याद रखिएगा कोई ऊपर पड़े हुए नहीं मिले। दोस्तों जब भी किसी किसान ने अपने खेत के अंदर किसी खुदाई का कार्य किया, डिग्गी बनाई, तो वहां पर किसी न किसी प्रकार के साक्ष्य पाए गए। इसलिए ये सामने आया है कि यहां पर क्या चीज पाई गई है, मिट्टी के बर्तन मिले हैं। क्या मिली है? मिट्टी के बर्तन। दोस्तों मिट्टी के बर्तन की बात है, हड़प्पा को भी हम कई भागों में बांटते हैं, प्राक हड़प्पा और परिपक्व हड़प्पा। दो शब्द आपने नाम सुने होंगे। प्राक हड़प्पा का मतलब है हड़प्पा काल था उससे भी थोड़ा सा पहले का काल, और परिपक्व की बात की जाए तो हड़प्पा काल, हड़प्पा के जब वासी हमारे व्यापार करने लगे थे, जब वो पूरे विकसित हो चुके थे, उस समय को हड़प्पा के उस समय को परिपक्व हड़प्पा कहा जाता है। उसमें उस समय हड़प्पा के जो वासी थे वो बर्तनों से, पशुओं से, हर प्रकार के व्यापार से परिचित हो चुके थे। यहां पर जो बर्तन मिले हैं वो परिपक्व हड़प्पा के साक्ष्य मिले हैं। जो बर्तन मिले हैं वो परिपक्व हड़प्पा के बर्तन मिले हैं। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपको अच्छे तरीके से याद रखना। हो सकता है आपसे ये पूछा जाए कि हरियाणा में ऐसा जिला बताओ जहां पर उत्खनन तो नहीं हुआ, वहां पर हमारे हड़प्पा काल से संबंधित अभी तक किसी भी साइट का अभी तक हमें पता नहीं चला, लेकिन वहां से परिपक्व हड़प्पा के मिट्टी के बर्तन पाए गए हैं, वो जींद जिला है। वो कौन सा है? जींद जिला है। पहली बात यह तो हमारी होगी हड़प्पा काल से। दूसरी बात करें दोस्तों तो महाभारत की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? महाभारत की। अगर मैं महाभारत के इतिहास को देखना शुरू करूं तो दोस्तों याद रखिएगा जींद का उल्लेख हमारे किया गया है महाभारत में। क्या उल्लेख किया गया है? इसमें यह बोला गया कि पांडवों के द्वारा महाभारत का युद्ध लड़ा गया था, लेकिन युद्ध लड़ने से पहले उन्होंने जयंती देवी की पूजा की थी। किसकी पूजा की? जयंती देवी की। तो दोस्तों जयंती देवी के नाम पर ही तो जींद का नामकरण हुआ है। <clears throat> तो ये याद रखिएगा जींद का उल्लेख है वो महाभारत में मिलता है।
याद रखिए जींद का उल्लेख किसमें किया गया? उल्लेख किया गया है, सीधा लिख देता हूं, महाभारत में उल्लेख किया गया है। क्या उल्लेख किया गया है दोस्तों? उल्लेख किया गया है महाभारत में। क्या उल्लेख किया गया है कि पांडवों ने, दोस्तों किसने, पांडवों ने किसकी पूजा की थी? पांडवों ने पूजा की, किसकी पूजा की? तो जयंती देवी की पूजा की थी। किसकी पूजा की थी? जयंती देवी की पूजा की थी। इस बात का प्रमाण हमें कहां से मिलता है? महाभारत जो विश्व का सबसे बड़ा ग्रंथ माना जाता है उसमें इस बात का हमें साक्ष्य मिलता है, प्रमाण मिलता है। तो यह आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। दूसरी बात दोस्तों, आपने एक नाम सुना होगा, मैं उसको ब्लैक कलर में नोट करके लिखना चाहूंगा क्योंकि इस पर हमें खास तौर पर ध्यान देना है। नोट की बात करें दोस्तों तो याद रखिएगा, मैंने आपको बताया था हरियाणा के अंदर जितने भी महाभारत कालीन स्थल है उन सभी को डेवलप, विकसित करने का जो कार्य है वो केडीबी करता है। मतलब कि कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड, कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड का कार्य क्या है दोस्तों? हरियाणा में जितने भी महाभारत काल से संबंधित स्थान हैं उन सभी को विकसित करने का कार्य कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड करता है। गुलजारी लाल नंदा के द्वारा स्थापित है। इसका जो अध्यक्ष है वो राज्यपाल होता है। मुख्यालय दोस्तों आप सभी को पता है ब्रह्म सरोवर के तट पर है। अगर बात की जाए कुरुक्षेत्र की तो याद रखिए कुरुक्षेत्र का जो क्षेत्र है जिसमें युद्ध लड़ा गया वो 48 कोस की भूमि कहलाती है। याद रखिएगा जो केडीबी है, कुरुक्षेत्र का जो क्षेत्र है, याद रखिए कुरुक्षेत्र की जो भूमि है 48 कोस, किस कितनी? 48 कोस। दोस्तों इस 48 कोस का कुछ एक भाग जींद में भी फैला है। कहां पर फैला? जींद में भी कुछ एक भाग है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अब तक जो हरियाणा के अंदर जो 48 कोस ये महाभारत वाला क्षेत्र है, इसमें टोटल 334 स्थलों की खोज हो चुकी है जो महाभारत काल से संबंधित है। दोस्तों इन 34 में से महाभारत काल के 18 जो स्थल हैं वो कहां पर पड़ते हैं? वो 18 स्थल जींद में पड़ते हैं। याद रखिएगा, मैं बार बार नाम दोहरा रहा हूं इसका, केडीबी का मुख्यालय ब्रह्म सरोवर के तट पर, अध्यक्ष राज्यपाल होता है, संस्थापना इसकी गुलजारी लाल नंदा ने की थी। कार्य है, इसका कार्य क्या है? कुरुक्षेत्र की जो भूमि है 48 कोस की, उसमें जितने भी महाभारत कालीन स्थल हैं उन सभी को विकसित करना कार्य है कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड का। दोस्तों याद रखिए कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड ने कितने स्थानों की खोज कर ली है जो महाभारत काल से संबंधित है, जो 48 कोस की भूमि में पड़ते हैं 334। उन 334 में से 18 कहां पड़ते हैं? जींद में पड़ते हैं। दोस्तों अगर मैं उनके नाम लेने शुरू करूं तो दोस्तों याद रखिएगा 18 के 18 नाम परीक्षा में नहीं आते, 18 नाम नहीं पूछेंगे। हो सकता है आज तक तो यही नहीं पूछा गया कि कितने स्थल जींद में है, कितने कुरुक्षेत्र में है। 18 हैं जींद में, तो दोस्तों हमसे ये नहीं पूछा जाएगा 18 के 18। यहां पर सबसे बड़ी बात हमने महाभारत की भी बात कर ली और प्राचीन इतिहास की भी बात कर ली। अब यहां पर दोस्तों मैं सीधा चलूंगा किसके ऊपर? मध्यकालीन इतिहास के ऊपर। और मध्यकालीन इतिहास की बात करूं दोस्तों तो क्या प्रश्न बन सकता है? दोस्तों मध्यकालीन इतिहास की बात करूंगा तो सबसे जो बेहतरीन प्रश्न बनेगा वो एक ही प्रश्न बनेगा।
वो प्रश्न क्या बनेगा तो याद रखिएगा, मैं आपको बता देता हूं कि मध्यकाल के अंदर आपने एक व्यक्ति का नाम सुना होगा, फिरोज शाह तुगलक, जिसने दोस्तों हिसार की और फतेहाबाद की स्थापना की थी और सिरसा में हरनी खेड़ा नामक गांव की स्थापना की थी फिरोज शाह तुगलक। दोस्तों इसने क्या किया था, तेरह सौ इक्यावन के अंदर पश्चिमी यमुना नहर का निर्माण करवाया था। जब भी मैं पश्चिमी यमुना नहर पढ़ाता हूं तो मैं हमेशा कहता हूं कि पश्चिमी यमुना नहर ताजेवाला से निकाली गई थी, वर्तमान में तो हथनीकुंड से आता है पानी, जब ये यहां से निकाली गई थी ताजेवाला से। मैंने आपको बताया कि ये यमुना नगर में आती है, फिर करनाल में आती है, करनाल में मूनक स्थान पर आने के बाद दो भागों में विभाजित हो जाती है, एक भाग सोनीपत की तरफ जाता है, एक भाग इसका हमारे किस ओर आ जाता है, मैं कहता हूं जींद की तरफ आ जाता है, और जींद में सफीदों के निकट आती है तो तीन भागों में बंट जाती है। इस प्रकार मैंने पश्चिमी यमुना नहर में आपको पढ़ाया है। दोस्तों याद रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक के समय हमें सिर्फ एक ही प्रश्न याद रखना है सफीदों का। याद रखिएगा, जो ये सफीदों शहर है, फिरोज शाह तुगलक ने इस सफीदों शहर का नाम बदलकर क्या रख दिया था, तुगलकपुर कर दिया था। क्या किया था, तुगलकपुर किया था। यह हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर परीक्षा में इस प्रकार का प्रश्न पूछ लिया जाए कि बताइए हरियाणा में ऐसा कौन सा स्थान है जिसका नाम फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बदलकर तुगलकपुर कर दिया गया, सफीदों है या दोस्तों कोई और है, तो वो सफीदों आता है। ये आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। तो ये आपको अच्छे तरीके से याद रखना है, इसे आपने नोट कर लिया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूं आधुनिक हरियाणा के इतिहास की ओर। आइए बात करते हैं इतिहास के ऊपर। इतिहास से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं दोस्तों। इतिहास से पहला प्रश्न, अब दोस्तों आधुनिक इतिहास से बात करूं तो आप नाम याद रखना जींद रियासत का। किसका? जींद रियासत का। अगर मैं जींद रियासत की स्थापना की बात करता हूं दोस्तों, डायग्राम के माध्यम से इसे अच्छे तरीके से समझते जाना। सबसे बड़ी बात, सबसे पहला प्रश्न, जो जींद रियासत है इसकी जो स्थापना है वो स्थापना हुई कब थी? तो दोस्तों पहला प्रश्न स्थापना का, ये स्थापना हुई थी सत्रह सौ तिरसठ के अंदर। सत्रह सौ आया है तो मैं ये कह सकता हूं अठारहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना की गई। कब की गई? अठारहवीं शताब्दी में इसकी स्थापना की गई, मैं ये कह सकता हूं। दोस्तों सत्रह सौ तिरसठ के अंदर इसकी जो स्थापना है वो किसने की थी? तो राजा गजपत सिंह ने की थी। किसने की थी दोस्तों? यहां पर शब्द लिख रहा हूं राजा गजपत सिंह। दोस्तों क्या लिख रहा हूं? गजपत सिंह, राजा गजपत सिंह नाम लिखा है मैंने। अब आप कहोगे सर जी राजा गजपत सिंह नाम लिखा तो इसमें एक विशेषता, विशेष क्या है? हमें भी पता है राजा गजपत सिंह था। दोस्तों राजा आपने हमेशा पढ़ा तो आपने यही पढ़ा, गजपत सिंह ने स्थापना की, आपने यही नाम सुना था, राजा शब्द आपने नहीं पढ़ा था। दोस्तों आप कहोगे सर जी राजा में क्या खास बात है, जो किसी रियासत का प्रभारी होगा, मुखिया होगा, वो राजा ही कहलाएगा। नहीं दोस्तों ऐसी बात नहीं है, राजा इसको उपाधि मिली हुई थी सत्रह सौ बहत्तर में शाह आलम के द्वारा, जो एक मुगल सम्राट था उसके द्वारा इसको ये उपाधि दी गई थी। तो याद रखिएगा अच्छे तरीके से, ये प्रश्न बहुत शानदार है कि गजपत सिंह को राजा की उपाधि कब दी गई थी? तो राजा की उपाधि सत्रह सौ बहत्तर में दी गई। किसके द्वारा? तो मुगल शासक शाह आलम के द्वारा ये उपाधि दी गई थी।
शाह आलम के द्वारा ये उपाधि दी गई थी। दोस्तों ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। दोस्तों स्थापना जब सत्रह में हुई है, इसका मतलब गजपत सिंह का कार्यकाल भी सत्रह में ही प्रारंभ हो गया था, ये आपको याद रखना है दोस्तों। इसके अलावा आपको एक बहुत शानदार बात बताऊंगा, आपका मन खुश हो जाएगा दोस्तों। गजपत सिंह कोई ऐसा वैसा राजा नहीं था, याद रखिएगा। सबसे बड़ी बात, गजपत सिंह को राजा की उपाधि मिली। गजपत सिंह ने दोस्तों जींद के अंदर एक किले का भी निर्माण करवाया था। जींद का जो किला है, जींद का जो किला है, इसका निर्माण भी किसने करवाया था दोस्तों? जींद का किला निर्माण गजपत सिंह ने ही करवाया था, ये याद रख लेना अच्छे तरीके से। आगे बढ़ता हूं दोस्तों, जो गजपत सिंह है इसका एक बार विवाद हो गया था, किसके साथ? नाभा का शासक था हिमीर सिंह। याद रखिएगा जो ये गजपत सिंह है, जहां पर मैंने नाम लिखा है ये गजपत सिंह दोस्तों, इस गजपत सिंह का जो नाभा का शासक था, कौन सा नाभा का शासक था, कौन था? हिमीर सिंह दोस्तों। इस हिमीर सिंह से क्या हो गया था? विवाद हो गया था, इससे झगड़ा हो गया। झगड़ा हुआ तो गजपत सिंह ने, आपको बताना चाहूंगा क्या किया इसने दोस्तों, नाभा रियासत के तहत जो संगरूर आता था, क्या आता था दोस्तों? संगरूर। इस संगरूर के ऊपर कब्जा कर लिया था, क्योंकि गजपत सिंह के मित्र काफी थे। गजपत सिंह का दोस्तों मान सम्मान अच्छा था, इसके पटियाला रियासत इसकी मित्र थी खास, इसलिए इसने किसके ऊपर कब्जा कर लिया? संगरूर के ऊपर कब्जा कर लिया था दोस्तों। जो गजपत सिंह की बेटी थी दोस्तों, सबसे बड़ा प्रश्न यहां से बनेगा, जो गजपत सिंह की बेटी थी, कौन दोस्तों? बेटी, याद रखिएगा इस गजपत सिंह की बेटी के कोख से एक ऐसे महान सम्राट का जन्म हुआ है जिसका नाम पंजाब के अंदर बड़े गर्व से लिया जाता है। कौन है? महाराजा रणजीत सिंह। महाराजा रणजीत सिंह। तो याद रखिएगा अच्छे तरीके से, महाराजा रणजीत सिंह की बात करें तो इनका नाना था कौन? गजपत सिंह नाना था इनका। तो यहां से एक प्रश्न बहुत ही अच्छा बन गया कि बताइए जो ये महाराजा रणजीत सिंह हैं, इनकी मां हरियाणा के किस रियासत से संबंध रखती हैं? तो जींद रियासत से गजपत सिंह की बेटी थी महाराजा रणजीत सिंह की मां दोस्तों। ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। इनकी माता का नाम था बीबी कौर। यहां पर याद रखिएगा बेटी का नाम क्या है? बीबी कौर। दोस्तों यह कह सकते हो महाराजा रणजीत सिंह की मां का नाम क्या है? तो याद रखिएगा इनकी मां का नाम है बीबी कौर दोस्तों। क्या नाम है? बीबी कौर। यहां तक कहानी समझ आ रही होगी, आनंद के साथ आप पूरे मजे से आप पढ़ रहे होगे। अब दोस्तों प्रश्न क्या बनता है कि गजपत सिंह का मृत्यु कब हुई? दोस्तों याद रखिएगा गजपत सिंह की मृत्यु कब हुई? सत्रह सौ छियासी के अंदर इनकी मृत्यु हुई थी। गजपत सिंह हैं दोस्तों, गजपत सिंह की बात की जाए तो गजपत सिंह की मृत्यु दोस्तों सत्रह सौ छियासी में हो गई। याद रखिएगा इनका कार्यकाल भी पूछा जा सकता है, बताओ गजपत सिंह का कार्यकाल क्या रहा है? सत्रह सौ तिरसठ से लेकर सत्रह सौ छियासी तक कार्यकाल रहा है। दोस्तों गजपत सिंह की जैसे ही मृत्यु हुई तो इनकी जगह दोस्तों सत्रह सौ छियासी में ही हरियाणा के जींद रियासत का जो है शासक किसको बना दिया गया? भाग सिंह को बना दिया गया। किसे बना दिया गया? भाग सिंह को बना दिया गया। <coughs> अब दोस्तों भाग सिंह की खास विशेषता क्या है? दोस्तों सत्रह सौ से आगे आएंगे अठारह सौ आएगा, क्या आएगा? 1800 आएगा। अब दोस्तों याद रखिएगा कैसे क्या कहानी रही है, सारी बातें समझते जाइएगा। 1803 में आपको पता है सूजी अर्जन गांव की संधि भी हुई है। ये किस युद्ध के तहत हुई? आंग्ल मराठा युद्ध के तहत हुई थी। दोस्तों याद रखिएगा भाग सिंह वही व्यक्ति है जिसने आंग्ल मराठा युद्ध में दोस्तों, जिसने क्या किया था, आंग्ल मराठा युद्ध में अंग्रेजों का साथ दिया था। इस युद्ध में दोस्तों याद रखिएगा भाग सिंह ने किसका साथ दिया था? अंग्रेजों का साथ दिया था। और ये युद्ध कब हुआ था? 1803 में हुआ था। कब हुआ था? 1803 के अंदर ये युद्ध हुआ था। ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। जब इन्होंने अंग्रेजों का साथ दे दिया तो याद रखिएगा दोस्तों ये अंग्रेज अच्छे नहीं थे, इन्होंने भारत के लोगों को बड़ा प्रताड़ित किया है। तो दोस्तों भाग सिंह की बात करूं तो इसी वर्ष दोस्तों 1803 के अंदर इन्हें लकवा हो गया। क्या हो गया? इन्हें लकवा हो गया था दोस्तों, लकवा पड़ गया, आधा शरीर इनका काम करना बंद कर दिया, लकवा पड़ गया दोस्तों। अब प्रशासन संभालने योग्य नहीं रहे। एक बार इसे नोट कीजिएगा। अब मैं भाग सिंह से ही आगे कहानी शुरू करने वाला हूं, आप आनंद लेते हुए बस पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए, आगे बढ़ते हैं। आइए बात करते हैं किसकी? भाग सिंह की। किसकी प्यारे दोस्तों? भाग सिंह की। अब इन्हें 1803 के अंदर दोस्तों क्या हुआ था, मैंने आपको अभी बताया, 1803 में इन्हें लकवा हो गया है। अब लकवा हो गया तो दोस्तों याद रखिएगा जो ये भाग सिंह है, इन्होंने प्रशासन की जो सारी जिम्मेवारी है, जो प्रशासन की सारी जिम्मेवारी है दोस्तों, वो सारी की सारी अपने बड़े पुत्र प्रताप सिंह को सौंप दी। किसको सौंप दी? प्रताप सिंह को। ये जो प्रताप सिंह है दोस्तों, इनकी अंग्रेजों से नहीं बनती थी। इनकी किनसे नहीं बनती थी? अंग्रेजों से नहीं बनती थी। कारण क्योंकि दोस्तों याद रखिएगा, अभी मैंने आपको क्या पढ़ाया था, अभी मैंने आपको यह कहा था कि जो ये गजपत सिंह है, इनकी बेटी बीबी कौर थी, जिनका विवाह दोस्तों याद रखिए सुकर चकिया मिसल पंजाब के अंदर हुआ था, जिनकी कोख से किसका जन्म हुआ, तो ये कह सकते हो महाराजा रणजीत, मतलब बीबी कौर भाग सिंह की बहन थी। ठीक है, जब भाग सिंह का भांजा है, इधर बेटा है, दोनों भाई भाइयों, मतलब महाराजा रणजीत सिंह इनके भाई थे, ठीक है, बुआ का बेटा भाई थे भी, ये कह सकते हैं अपने। तो दोस्तों प्रताप सिंह के अंग्रेजों से कभी नहीं बनी। तो प्रताप सिंह को जब ये जिम्मेवारी सौंपी गई तो अंग्रेजों ने दोस्तों इस चीज का क्या किया, विरोध किया। इस चीज का क्या किया, विरोध किया। और प्रताप सिंह से सारी की सारी ये जिम्मेवारी लेकर किसको सौंप दी, रानी सुहाद्री को सौंप दी। ये सारी की सारी जिम्मेवारी है ये किसको सौंप दी, रानी सुहाद्री को सौंप दी। ये बात दोस्तों प्रताप सिंह को पसंद नहीं आई। और दोस्तों याद रखिएगा प्रताप सिंह ने तलवार लेकर दोस्तों इस रानी सुहाद्री की क्या कर दी, हत्या कर दी। क्या कर दी, रानी सुहाद्री की हत्या कर दी। अब दोस्तों याद रखिएगा विद्रोह होगा। क्या होगा, विद्रोह होगा, हत्या कर दी। ये सारी कहानी कब की है दोस्तों, याद रखिए ये सारी की सारी कहानी चल रही है 1814 की। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि हत्या कर दी जैसे ही रानी सुहाद्री की, तो कौन सा विद्रोह हो गया, जींद का विद्रोह हो गया। और जींद विद्रोह की बात की जाए कब हुआ था, 1814 के अंदर हुआ था। इस विद्रोह का नेतृत्व करता कौन था, तो इस विद्रोह का जो नेतृत्व करता है वो प्रताप सिंह है। कौन है दोस्तों, प्रताप सिंह है। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या है, सबसे बड़ी बात क्या है ये आप नोट करना।
दोस्तों अब सबसे बड़ी बात क्या है वो आप बस ढंग से नोट कीजिएगा। अब वो बात क्या है याद रखिए, जब प्रताप सिंह विरोध करेगा, विद्रोह करेगा, तो अंग्रेजों की सेना तो आएगी। अंग्रेजों की सेना ही तो प्रताप सिंह को पता था मैं इन अंग्रेजों के साथ नहीं लड़ सकता, मेरे पास छोटी सेना, इतने हथियार नहीं, इनके पास आधुनिक हथियार हैं। तो दोस्तों यही प्रताप सिंह सतलज नदी को पार करके लाहौर साइड चले गए। किसको पार करके? सतलज नदी को पार किया और दोस्तों सतलज नदी को पार करके दूसरे ओर चले गए। दोस्तों सतलज नदी के पार का जो क्षेत्र था वो सारा का सारा क्षेत्र दोस्तों किसका था? महाराजा रणजीत सिंह था। किसका क्षेत्र था वो सारा का सारा? वो सारा का सारा क्षेत्र महाराजा रणजीत सिंह का क्षेत्र था। अंग्रेजी सेना इस क्षेत्र में जा नहीं सकती थी। प्रताप सिंह वहां चले गए। अब रणजीत सिंह को भी पता था, वो भी अंग्रेजों से दुश्मनी नहीं लेना चाहते थे। हाँ, सेना अंग्रेजी, अंग्रेज उनका बड़ा सम्मान करते थे, लेकिन रणजीत सिंह भी उनसे मतलब किसी प्रकार का महाराजा रणजीत सिंह उनसे कोई भी विवाद नहीं करना चाहते थे। पुस्तकों में यह बताया गया है कि महाराजा रणजीत सिंह ने दोस्तों प्रताप सिंह को पकड़ लिया। प्रताप सिंह को दोस्तों किस उन्होंने पकड़कर किसको सौंप दिया? प्रताप सिंह को पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया। और बाद में दोस्तों प्रताप सिंह की जेल में रहते हुए, जेल में रहते हुए दोस्तों 1816 के अंदर क्या हो गई? मृत्यु हो गई। क्या हो गई? मृत्यु हो गई। कैद में रहते हुए ही इनकी मृत्यु हो गई थी। ये आपको अच्छे तरीके से याद। अरे छछरौली का विद्रोह ठीक है 1818, याद रखिएगा। छछरौली कहां पड़ता है? वर्तमान में यमुनानगर में पड़ता है। जोध सिंह इसके नेतृत्व करता है, जो कलसिया रियासत से संबंध रखते हैं। ये सारी बातें मैंने पढ़ा रखी है। और ये भी याद रख लेना कि रणजीत सिंह ने पकड़कर, महाराजा रणजीत सिंह ने पकड़कर इनको यहां पर सौंप दिया था। अब दोस्तों यहां से प्रश्न क्या बनेगा, जब 1816 के अंदर, याद रखिएगा 1816 में प्रताप सिंह की मृत्यु हो गई, भाग सिंह को क्या है, लकवा मार रखा है। तो सबसे बड़ी बात क्या बनी, अब भाग सिंह प्रशासन की जिम्मेवारी किसे सौंपेंगे? तो भाग सिंह ने दोस्तों जो प्रशासन की जिम्मेवारी थी, जो प्रशासन की जिम्मेवारी थी वो किसे सौंप दी? फतेह सिंह को सौंप दी। किसे सौंप दी? फतेह सिंह को सौंप दी। ये जो फतेह सिंह थे दोस्तों, ये इतने बढ़िया नहीं थे, मतलब कि प्रशासन चलाने में इतना बढ़िया कार्य नहीं करते थे। और यही चिंता भाग सिंह को ले बैठी और भाग सिंह की दोस्तों 1819 के अंदर मृत्यु हो गई। इसी दुख के कारण 1819 में भाग सिंह की मृत्यु हो गई। भाग सिंह की क्या हो गई? मृत्यु हो गई इसी के अंदर दोस्तों, ये चिंता के कारण 1819 में इनकी मृत्यु हो गई। और फतेह सिंह की बात करूं, 1822 में फतेह सिंह की भी मृत्यु हो गई। 1822 में दोस्तों फतेह सिंह की भी मृत्यु हो गई। तो एक बार थोड़ा सा दोस्तों इसे नोट कीजिएगा, थोड़ा सा क्या पूरा ही नोट कीजिएगा, फिर आगे बढ़ता हूं। 1822 तक मैंने आपको बता दिया मृत्यु हो चुकी है। अब फतेह सिंह के बाद किसको शासक बनाया जाएगा? संगत सिंह को शासक बनाया जाएगा। किसको दोस्तों? संगत सिंह को नोट कीजिएगा।
नोट कर लिया होगा। आइए बात करते हैं संगत सिंह की। दोस्तों फतेह सिंह की अभी मैंने आपको एक बात बताई कि फतेह सिंह की मृत्यु कब होती है, तो मैंने आपको बताया 1822 के अंदर फतेह सिंह की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। जैसे ही इनकी मृत्यु होती है तो संगत सिंह को शासक बनाया जाता है। और संगत सिंह भी दोस्तों किसके कदमों पर चला? संगत सिंह भी प्रताप सिंह के जो कदम थे अंग्रेजों के विरोध वाले, उन्हीं कदमों पर चला। लेकिन प्रताप सिंह लंबे समय तक शासन नहीं कर पाया और 1834 में प्रताप सिंह की भी मृत्यु हो गई। 1834 में प्रताप सिंह की भी मृत्यु हो गई। प्रताप सिंह के बाद में जो शासक बना वो था स्वरूप सिंह। कौन था प्यारे दोस्तों? स्वरूप सिंह था। और स्वरूप सिंह वही शासक है जिसने दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों का साथ दिया था। ये आपको याद रख लेना, इस क्रांति में स्वरूप सिंह ने किसका साथ दिया था? अंग्रेजों का साथ दिया था। ये सारी जानकारी आपके लिए अति महत्वपूर्ण। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जींद ने अंग्रेजों का साथ दिया। बताइए उस समय जींद रियासत का शासक कौन था? स्वरूप सिंह था। परीक्षा में यहीं से प्रश्न बन जाएगा। हाँ, तो ये आपको याद रखना है अच्छे तरीके से। स्वरूप सिंह की तक की मैंने बात आई। अब स्वरूप सिंह के बारे में आपको यह बताना चाहूंगा, अठारह सौ चौसठ में इनकी भी मृत्यु हो जाती है। इनकी भी दोस्तों मृत्यु हो जाती है अठारह सौ चौसठ में। अब स्वरूप सिंह की मृत्यु हो गई तो स्पष्ट सी बात है अब शासक कौन बनेगा? शासक बनेगा रघुवीर सिंह। अब दोस्तों शासक कौन बनेगा? तो इनकी मृत्यु के बाद, इनकी दोस्तों मृत्यु के बाद जो शासक बना था वो था रघुवीर सिंह। रघुवीर सिंह दोस्तों कौन सा शासक है? ये वही शासक है दोस्तों जिसने भूतेश्वर मंदिर का निर्माण कराया है रानी तालाब के बीच में स्वर्ण मंदिर की तर्ज पर। ये वही शासक है दोस्तों रघुवीर सिंह। दोस्तों रघुवीर सिंह की बात करूं तो सबसे बड़ी बात क्या है, देखते जाइए। स्वरूप सिंह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों का साथ दिया। किसका साथ दिया? अंग्रेजों का। अब जनता इनसे बड़ी दुखी थी। रघुवीर सिंह शासक बने तो इस स्वरूप सिंह के जो कर्म किए हुए थे उनकी सजा इन्हें भुगतनी पड़ी। और दोस्तों इन्होंने भी कम कार्य नहीं किए, इन्होंने भयंकर काम कर दिया था। इनके समय में दोस्तों अठारह सौ चौहत्तर में दादरी के अंदर विद्रोह हो गया। इनके समय स्वरूप सिंह की जो कर्म किए हुए थे उनकी वजह से रघुवीर सिंह के समय दोस्तों अठारह सौ चौहत्तर में दादरी का विद्रोह हुआ। और दोस्तों इस दादरी विद्रोह के अंदर टोटल पचास गांवों ने भाग लिया था। कितने गांवों ने? पचास गांवों ने भाग लिया। और इसके कारण इन पचास गांवों को जला दिया गया। रघुवीर सिंह के समय इन पचास गांवों को जला दिया गया था। इस कारण ये बहुत बड़ी घटना है। ये सारी बात आपको याद रखनी है। अब दोस्तों कहानी क्या है, अठारह सौ सत्तानवे के अंदर याद रखिए अठारह सौ सत्तानवे में इनकी भी मृत्यु हो जाती है। अठारह सौ सत्तानवे में इनकी भी मृत्यु हो गई। रघुवीर सिंह का सिर्फ एक बेटा था और उन बेटे का नाम क्या था? बलबीर सिंह था। दोस्तों याद रखिएगा रघुवीर सिंह की मृत्यु हो गई अठारह सौ सत्तानवे में। और अगर इनके बेटे की बात की जाए तो इनका एक ही बेटा था बलबीर सिंह। कौन था? बलबीर सिंह। और दोस्तों याद रखिएगा बलबीर सिंह है वो रघुवीर सिंह से पहले ही मर गया था, मतलब कि उनके शासनकाल के दौरान ही बलबीर सिंह का निधन हो गया था। लेकिन बलबीर सिंह का एक बेटा था जिसका नाम आता है रणजीत सिंह।
याद रखिए इस बलबीर सिंह के एक बेटा था जिसका नाम था रणजीत सिंह और बेटी का नाम है दोस्तों कौन? बलबीर कौर, बलबीर कौर साहिबा। क्या नाम आता है? बलबीर कौर साहिबा, बलबीर कौर साहिबा। याद रखिएगा इस बलबीर सिंह की मृत्यु तो हो गई रघुवीर सिंह के समय, तो इसने क्या किया, रघुवीर सिंह ने अपने इस बलबीर सिंह के बेटे और बेट, बेटी थी उनको पाला। इनके बेटे का नाम रणजीत और बेटी का नाम क्या था? बलबीर कौर साहिबा। ये बलबीर कौर साहिबा वही है जिसका विवाह यूपी में हुआ था और यूपी में किसके साथ? राजा महेंद्र प्रताप के साथ। किसके साथ दोस्तों? राजा महेंद्र प्रताप के साथ। मैंने पिछले दिनों Current Affairs के अंदर ये सारी जींद रियासत पढ़ाई थी, याद हो तो आप। राजा महेंद्र प्रताप के नाम पर लोधा, अलीगढ़ जिले के अंदर लोधा नामक स्थान पर यूनिवर्सिटी बनने वाली है, यूपी सरकार ने इसकी घोषणा की है। तब मैंने आपको ये सारी की सारी बातें बताई थी कि जो महेंद्र प्रताप राजा थे जिन्होंने अफगानिस्तान में जाकर भारत की पहली स्वतंत्र सरकार स्थापित की थी, वो राजा महेंद्र प्रताप अलीगढ़ जिले से संबंध रखते हैं। उनकी जो वाइफ थी बलबीर कौर साहिबा, वो हरियाणा किस जिले की, किस रियासत से संबंध रखती हैं, वो भी मैंने आपको यहां पर बताया था। तो यहां पर हमने रणजीत सिंह की बात की है। किसकी बात की है? रणजीत सिंह की बात। तो इसे नोट कीजिए, इन्हीं एक बार इसे नोट कीजिए, फिर रणजीत सिंह से ही आगे मैं प्रश्न उठा लेता हूं। <coughs> नोट कर लिया होगा। अब देखते जाइए दोस्तों प्रश्न क्या बनेगा। अब मैं यहां पर रणजीत सिंह की कहानी चलाता हूं। रणजीत सिंह, अगर मैं रणजीत सिंह की बात करूं प्यारे दोस्तों, रणजीत सिंह की बात की जाए, रणजीत सिंह का सबसे बड़ा प्रश्न, पहला प्रश्न क्या आता है? 1927 में इनके शासनकाल के समय दोस्तों प्रजामंडल की स्थापना की गई। कहां पर? तो बता देना दोस्तों, प्रजामंडल की स्थापना नरवाना में की गई। कहां पर? नरवाना में। जींद प्रजामंडल की स्थापना कहां पर की गई थी? नरवाना में। कब की गई थी? 1927 में की गई। अब आप कहोगे सर जी प्रजामंडल क्या होता है? दोस्तों रियासतों के जो शासक हुआ करते थे जनता पर जुल्म ढाया करते थे, इसलिए जनता दोस्तों शिक्षित हो गई। धीरे धीरे उन्होंने अपने अधिकार मांगने शुरू कर दिए और उन्होंने कहा अब राजाओं की नहीं चलेगी, अब जनता है वही शासन करेगी। इसलिए उन्होंने अपने अधिकार मांगने के लिए शोषण का दोस्तों जितना भी शोषण राजा करते थे उन सभी का विरोध करने के लिए प्रजामंडल आंदोलन शुरू कर दिया और जींद प्रजामंडल की दोस्तों स्थापना 1927 में नरवाना के अंदर हुई थी। अंत में दोस्तों याद रखिएगा रणजीत सिंह की बात, रणजीत सिंह को इनकी बात भी माननी पड़ी थी। याद रखिए रणजीत सिंह ने पहले तो इनकी बात नहीं मानी। इस प्रजामंडल दोस्तों इतना तकड़ा और इतना मजबूत होता गया कि 18 जनवरी कि 18 जनवरी दोस्तों 1947 को इन रणजीत सिंह के द्वारा इस प्रजामंडल के जो आंदोलनकारी थे उनकी बात माननी ही पड़ी। कब दोस्तों? 18 जनवरी सन 1947 को। और यह बोल दिया कि अब जनता के प्रतिनिधि भी सरकार में शामिल होंगे। पहले हमेशा यह होता था कि राजा ने जो निर्णय ले लिया वो अंतिम था। प्रजामंडल आंदोलन में यह बात बोली गई कि जनता के लिए आपको निर्णय लेना है राजा साहब, तो इसके लिए आपको पांच लोगों से पूछना पड़ेगा।
इसका मतलब आपको मंत्रिमंडल बनाना पड़ेगा, प्रतिनिधि मंडल बनाना पड़ेगा, प्रतिनिधि सरकार बनानी पड़ेगी। तो दोस्तों रणजीत सिंह ने 18 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को इस प्रजामंडल की मांग मानते हुए प्रतिनिधि सरकार का गठन किया। प्रतिनिधि सरकार का क्या कर दिया? प्रतिनिधि सरकार का गठन कर दिया। इस प्रतिनिधि सरकार में दोस्तों जनता के लिए कितने मंत्री होने थे? पांच मंत्री होने थे। पांच में से दोस्तों याद रखिएगा, आपको बता देता हूं, दो तो अकाली दल के सदस्य होना अनिवार्य कर दिया गया। कितने? दो तो अकाली दल के सदस्य होना अनिवार्य कर दिया। दो दोस्तों जो प्रजामंडल आंदोलन शुरू किया था वो दो प्रजामंडल आंदोलन वाले व्यक्ति इसमें होना जरूरी है, और इन पांच मंत्रियों में से दोस्तों एक मुस्लिम होना जरूरी है। तो ये बात भी उस में बोली गई थी जब उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रतिनिधि सरकार का गठन जींद में किया गया था और पांच मंत्रियों का एक मंत्रिमंडल बनाया गया। याद रखिएगा उसमें दो प्रजामंडल के आंदोलनकारी थे, दो अकाली दल के सदस्य थे और एक मुस्लिम लेना अनिवार्य किया गया था। यह आपको याद रखनी है। बाद में दोस्तों रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई और जो जींद रियासत का अंतिम राजा रहा है उसका नाम आता है राजबीर सिंह। दोस्तों राजबीर सिंह, अब मैं यहां पर नोट करके लिखूंगा, सभी विद्यार्थी याद रखिएगा, जींद रियासत के जो अंतिम राजा हुए हैं उनका नाम आता है क्या दोस्तों? राजबीर सिंह नाम आता है। क्या नाम आता है प्यारे दोस्तों? राजबीर सिंह नाम आता है। और राजबीर सिंह दोस्तों अंतिम राजा थे और इन्होंने गद्दी कब संभाली थी? 1948 में इन्होंने गद्दी संभाली थी, 1948 में दोस्तों। भारत आजाद हो चुका है, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत को एकीकरण करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने जींद रियासत के सामने दोस्तों एक शर्त रखी थी कि अगर आप स्वतंत्र रहना चाहते हैं तो भी बता दीजिए, अगर आप किसी में मिलना चाहते हैं तो भी बता दीजिए। तो दोस्तों जींद की जो जनता थी उसने पंजाब में मिलने का निर्णय किया था, लेकिन सरकार ने इन्हें पेप्सू में मिला दिया। किसमें मिला दिया? पेप्सू में मिला दिया था। हमारे लिए इतना ज्यादा गहराई में जाना जरूरी नहीं है, हम इतनी बात करेंगे। अंतिम राजा राजबीर सिंह हुए, 1948 में इन्हें गद्दी पर बिठाया गया था। अगर मैं राजबीर सिंह की बात करूं दोस्तों, इनके दो पुत्र थे, इनके दो पुत्र थे, एक का नाम आता है गजराज, एक पुत्र का नाम क्या आता है? गजराज सिंह। क्या नाम आता है? गजराज सिंह। और एक पुत्र का नाम आता है प्यारे दोस्तों, क्या नाम आता है? ध्यान से सुनिएगा, जब दूसरे बेटे का नाम लूंगा बड़े का, जगबीर सिंह। क्या नाम आता है? जगबीर सिंह दोस्तों, जगबीर सिंह। अब याद रखिए गजराज की भी मृत्यु हो चुकी है और जगबीर सिंह की भी मृत्यु हो चुकी है, दोनों बेटे थे इनके, राज राजबीर जी के, दोनों की मृत्यु हो गई। याद रखिए गजराज जी का तो सिर्फ मात्र पांच साल का बेटा है, पांच वर्ष का क्या है बेटा है। 2019 की बात कर रहा हूं, 2020 ज्यादा से ज्यादा वर्तमान में आठ साल का हो गया होगा, वर्तमान में दोस्तों आठ दस साल का बेटा होगा। लेकिन जगबीर सिंह जी की एक बेटी है, जगबीर सिंह जी के एक बेटी बेटी है, बेटी का नाम क्या है? जीनिया बीर। दोस्तों क्या है? जीनिया बीर है। इस बेटी का नाम क्या है? जीनिया बीर है। क्या नाम है दोस्तों? जीनिया बीर है। काफी सॉरी आठ दस नहीं दोस्तों, जब गजराज सिंह की मृत्यु हुई थी तब पांच वर्ष का था, ठीक है। जगबीर सिंह की गजराज जी की मृत्यु हुई तब ये पांच वर्ष का था। इनका बेटी का नाम क्या था? यहां पर दोस्तों लिखने की जगह नहीं है, जीनिया बीर, यहां पर लिख देता हूं, इनकी बेटी का नाम है जीनिया बीर।
और याद रखिएगा बहुत ही शानदार, जींद रियासत में सबसे बड़ी घटना, एकमात्र घटना क्या है, पहला उदाहरण क्या है? मैंने कहा कि जींद का अंतिम राजा राजबीर सिंह है। 1948 में ये बैठे, इनके दो पुत्र थे गजराज और जगबीर सिंह। गजराज की जब मृत्यु हुई 5 वर्ष का उनका बेटा था, और जगबीर सिंह की दोस्तों मृत्यु हो गई, इनके सिर्फ एक बेटी है जीनिया बीर। याद रखिएगा जींद रियासत में जैसे ही जगबीर सिंह की मृत्यु हुई दोस्तों, राजबीर सिंह की मृत्यु हुई तो गजराज जी बन गए, गजराज जी की मृत्यु हुई तो जगबीर सिंह शासक बन गए। मतलब शासक भारत में, स्वतंत्र भारत में शासक तो नहीं है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि उन्हें जो राजा की पगड़ी थी उन्हें पहना दी गई। दोस्तों जगबीर सिंह की मृत्यु हुई, बेटा अभी छोटा है, तो राजा की जो पगड़ी है वो किसे पहनाई गई? वो दोस्तों जो शाही राजपोश है, ताजपोश है, वो किसका किया गया? जीनिया बीर। जीनिया बीर क्या है? एक लड़की। जींद रियासत के अंदर पहली महिला शासिका जीनिया बीर को कहा जाता है। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यह याद रखिएगा, जीनिया बीर अभी भी है, ये आपको याद रखना है अच्छे तरीके से। जीनिया बीर वर्तमान के अंदर याद रखिए, शाही ताजपोश इन्हीं के सिर पर है वर्तमान में। अब आपसे यह भी तो पूछा गया है कि बताइए, ये तो पूछ लिया गया रानी इंद्रजीत कौर कौन है? अरे इनकी मां ही तो रानी इंद्रजीत कौर है, परीक्षा में यह भी तो आया था। बताओ रानी इंद्रजीत किस रियासत से संबंध रखती है? दोस्तों रानी इंद्रजीत जींद रियासत से संबंध रखती है और वो जीनिया बीर की मां ही तो है, जगबीर सिंह की क्या है? तो ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। ये दोस्तों सारी की सारी कहानी मैंने आपको बता दी, पूरा का पूरा जींद रियासत का इतिहास बता दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात करूं तो इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, इसके अलावा और कुछ नहीं है। तो सारा इतिहास बताया। अब आगे बढ़ता हूं, एक बार इसे नोट कीजिएगा। याद रखिएगा, अभी मैंने आपको इतिहास के बारे में जानकारी दी। अब सबसे बातें हम किसके ऊपर करेंगे, जितने भी पर्यटन और धार्मिक स्थल हैं उन सभी पर बात करेंगे। ठीक है, आइए बात करते हैं पर्यटन स्थलों की, पर्यटन या धार्मिक स्थलों की, इनके ऊपर अभी हम चर्चा करेंगे। पर्यटन और धार्मिक स्थलों के ऊपर अब हम चर्चा करने वाले हैं। कौन कौन से हमें पढ़ने पड़ेंगे प्यारे दोस्तों, याद रखिएगा हमें पिंडारा पढ़ना पड़ेगा, हमें रामराय पढ़ना पड़ेगा। क्या क्या पढ़ना पड़ेगा तो याद रखिएगा, पिंडारा पढ़, पहले पिंडारा पढ़ लेते हैं, चलो हमारे कोई चिंता नहीं रहेगी, पिंडारा पढ़ लेते हैं। एक हमें दोस्तों रामराय पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा? रामराय पढ़ना पड़ेगा। एक दोस्तों हमें पढ़ना पड़ेगा धमतान साहिब। कौन सा दोस्तों? धमतान साहिब। ठीक है, एक एक लाइन किया, ज्यादा कुछ नहीं है। इसके अलावा दोस्तों भूतेश्वर मंदिर पढ़ना पड़ेगा।
क्या पढ़ना पड़ेगा? भूतेश्वर मंदिर पढ़ना पड़ेगा। ये खास तौर पर परीक्षा में जो ज्यादा पूछे जाते हैं वो चार ये हैं जो परीक्षा में सर्वाधिक आए। अब कैसे पढ़ा वो सारी बातें यहां पर बताऊंगा। नरवाना की, चलो नरवाना के बारे में भी जो कहानी बनती है, नरवाना शहर के बारे में, इस शहर के बारे में भी कहानी मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले पिंडारा की बात करता हूं। पिंडारा क्या नाम पड़ा, कैसे पड़ा? दोस्तों आप सभी को पता है जब किसी बुजुर्ग की मृत्यु हो जाती है तो उसके पीछे पिंडदान किया जाता है। क्या किया जाता है? पिंडदान। दोस्तों याद रखिएगा, पांडवों ने अपने महाभारत के युद्ध में जो भी पूर्वजों को खोया था, इन सभी का पिंडदान पांडवों के द्वारा कहां किया गया था? पिंडारा में किया गया था। इसलिए इसे पिंडारा बोला जाता है, पांडु पिंडारा। पांडु मतलब पांडव पिंडारा वाला, ये वही पिंडारा है। आपसे परीक्षा में आएगा, बताओ पांडव, पांच पांडव थे, उन्होंने दोस्तों महाभारत युद्ध के बाद जो अपने पूर्वजों को खोया था, अपने जो भी उनके सगे संबंधी जिनको खोया था, उनके बाद में उन्होंने उनका पिंडदान कहां किया? पांडु पिंडारा में किया। दूसरा प्रश्न है राम राय। दोस्तों राम राय क्यों फेमस है, कारण क्या है राम राय का फेमस होने का? दोस्तों बहुत गजब की, क्योंकि परशुराम जी से संबंध रखता है ये राम राय। वही स्थान है जो दोस्तों परशुराम जी से संबंध रखता है। किससे? परशुराम ऋषि रहे बहुत बड़े, उनसे संबंध रखता है। <clears throat> आगे बढ़ता हूं, धमतान साहिब। धमतान साहिब क्या है प्यारे दोस्तों? एक गुरुद्वारा है। क्या है? एक गुरुद्वारा है। ठीक है, एक गुरुद्वारा है। दोस्तों किससे संबंधित है? गुरु तेग बहादुर से, जो सिखों के नौवें गुरु थे गुरु तेग बहादुर, उससे संबंधित है कौन? धमतान साहिब गुरुद्वारा। जब ये दिल्ली जा रहे थे उस समय यहां पर रुके थे। ठीक है। हटकेश्वर बिल्कुल हाट गांव के अंदर है, बिल्कुल अभी याद कराया, यहां पर लिख देता हूं हटकेश्वर, हाट गांव में पड़ता है। ठीक है, हटकेश्वर का मेला भी लगता है। भूतेश्वर की बात की जाए तो आप सभी को पता होगा, अभी मैंने बताया था रानी तालाब के बीच में है, जींद में ही पड़ता है। और दोस्तों निर्माण किसने करवाया था? शिव जी को संबंधित है। किस भगवान से संबंधित है? शिव को संबंधित है, भगवान शिव को। और यह स्वर्ण मंदिर की तर्ज पर बनाया गया है। किसकी तर्ज पर बनाया गया है? स्वर्ण मंदिर की तर्ज पर बनाया गया राजा रघुवीर सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? राजा रघुवीर सिंह के द्वारा। नरवाना की बात की जाए तो नरवाण, नरवाना से निर्माण, दोस्तों एक होता है निर्माण, निर्माण अलग होता है, निर्वाण अलग होता है। नरवाना की बात करें तो ये इसका मूल नाम नरवाना से दोस्तों मूल नाम निकल के आता है निर्वाण। निर्वाण का मतलब होता है मोक्ष की प्राप्ति, निर्वाण मोक्ष की, याद रखिएगा निर्वाण का मतलब क्या होता है? मोक्ष की प्राप्ति। क्या होता है? मोक्ष की प्राप्ति। तो दोस्तों इसी निर्वाण शब्द से नरवाना शब्द रखता है। हटकेश्वर की बात की जाए, हटकेश्वर का मेला लगता है जींद के हाट गांव में। क्या लगता है? हाट गांव में। ये बात हमने की हटकेश्वर की। किसकी बात की है? हटकेश्वर की बात की है। सभी विद्यार्थियों को अच्छे तरीके से नोट करना है, फिर आगे बढ़ता हूं। <clears throat> हाँ, इसके अलावा हंस हेडर भी है दोस्तों, हंस हेडर का मेला यहां पर लिख देता हूं, हंस हेडर का मेला लगता है, और कुछ नहीं है हंस हेडर के बारे में, इसे नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ता हूं।
ठीक है, अब दोस्तों यहां पर हमें बात क्या करनी है, अब हमें यह देखनी है, यहां पर दोस्तों एक मंदिर है जयंती देवी का। जयंती देवी का मंदिर अगर परीक्षा में आता है सभी बच्चों को पता होगा जींद में है, लेकिन प्रश्न क्या बनता है, जयंती देवी मंदिर के अंदर एक संग्रहालय भी है, और उस संग्रहालय की बात करें तो उस संग्रहालय की स्थापना हुई थी 2007 में, और इस संग्रहालय की दीवारों पर, इस संग्रहालय की दोस्तों दीवारों पर याद रखिएगा जींद रियासत का, किसका दोस्तों, जींद का इतिहास लिखा है। क्या लिखा है? जींद का इतिहास लिखा हुआ है इसकी दीवारों पर, यह आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा बात करूं, अब मैं बात करता हूं किलों की। किसकी बात करता हूं? किलों की। अगर मैं किलों की बात करूं तो जींद के अंदर दो किले हैं, एक तो है दोस्तों जींद का किला, एक तो कौन सा है जींद का किला, और एक किला आता है जाफरगढ़ का किला। कौन सा आता है? जाफरगढ़ का किला। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। जाफरगढ़ का किला भी गजपत सिंह ने बनवाया था और ये किला भी गजपत सिंह ने, दोनों का निर्माण याद रखना गजपत सिंह है। दोनों का निर्माण किसने करवाया है? गजपत सिंह ने करवाया है। ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। जाफरगढ़ और दोनों की बात यहां पर की है मैंने, <coughs> याद कर लिया होगा, नोट भी कर लिया होगा। तो दोस्तों ये तो हमने बात कर ली पर्यटन स्थल, धार्मिक स्थल के बारे में। अब दोस्तों अगर यहां से मैं प्रसिद्ध व्यक्तित्व के, मैं पर्सन ज्यादा अपनी गहराई में कोई बड़ा नेता नहीं हुआ यहां पर, लेकिन कुछ एक पर्सन है वो मैं आपको बता देता हूं, हमारे बिल्कुल नॉर्मल पर्सन है आपके सामने। पर्सन याद रखिएगा, आपके एक तरीके से मैं गृह कार्य आपको बोल सकता हूं। गृह कार्य मतलब आपको करना है ये कार्य, ठीक है दोस्तों, आप करके बताना, देखता हूं कौन इनका सही सही जवाब दे पाता है। विविध है ये सारा का सारा, देखता हूं बाद में मैं तो जवाब दूंगा ही, और आप अगर साथ साथ जवाब दे दोगे तो दोस्तों फिर मैं गृह कार्य नहीं, फिर मैं भी यहां पर ही आपको इन सभी का जवाब दे दूंगा। वैसे तो जींद ही आंसर आएगा सभी में, क्योंकि जींद jila darshan पढ़ रहे हैं। सबसे पहला प्रश्न, हरियाणा में सबसे कम झाड़ियां किस जिले में है? चलो गृह कार्य शब्द ही हटा देते हैं, क्योंकि मेरे को पता है यहां पर ज्यादातर बच्चों के जवाब आ जाएंगे और मेरे को ही यहीं पर ही जवाब देना होगा। जींद में है, याद रखिएगा, सबसे कम सर्वाधिक झाड़ियां गुरुग्राम में और न्यूनतम झाड़ियां कहां हैं? जींद के अंदर है। अगर बात की जाए दोस्तों सबसे खास बात क्या है, याद रखें हरियाणा के अंदर वीवीपीएटी, याद रखिएगा चुनावों के अंदर वीवीपीएटी का प्रयोग करने, याद रखिएगा चुनावों के अंदर ये एक प्रणाली होती है वीवीपीएटी, इसका प्रयोग करने का कार्य जींद में कब किया गया? तो याद रखिएगा इस प्रणाली का प्रयोग जींद में 2019 में जो उपचुनाव हुए थे उनके अंदर किया गया था। याद रखिए वीवीपीएटी चुनाव प्रणाली की बात करें, जिस प्रकार आज हम दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक मशीन के द्वारा वोट डालते हैं उसी प्रकार की एक ये प्रणाली है, और इस प्रणाली का प्रयोग सबसे पहले जींद उपचुनाव 2019 में किया गया था। परीक्षा के अंदर डायरेक्ट ये प्रश्न बन सकता है। अगली बात, सबसे गजब की बात कि हरियाणा का पहला ग्राम सचिवालय कहां है?
haryana का पहला ग्राम सचिवालय कहाँ है? सभी बच्चों को पता है, हैबतपुर के अंदर है। कहां पर है? हैबतपुर के अंदर है। अगला प्रश्न बनता है कि बताइए पूरे haryana का पहला डिजिटल आंगनबाड़ी कहां है? पूरे haryana का आधुनिक आंगनबाड़ी नहीं पूछ रहा मैं, पूरे haryana का पहला डिजिटल आंगनबाड़ी कहां है? डिजिटल, तो दोस्तों वो आता है हाथ वाला, हाथ वाला गांव है जींद के अंदर, वहां पर पड़ता है डिजिटल आंगनबाड़ी केंद्र। इसके अलावा बात करें दोस्तों और क्या प्रश्न बन सकता है, तो याद रखिएगा जींद के अंदर नरवाना है और नरवाना के अंदर एक फूड पार्क भी है। नरवाना में क्या है दोस्तों, एक फूड पार्क भी है, ये भी आपको याद रखना है। यहां पर क्या है, फूड पार्क भी है। इसके अलावा अगर मैं यहां पर कुछ एक प्रसिद्ध व्यक्तियों की बात करूं तो आप सभी को पता है क्रिकेट के अंदर दोस्तों बड़े फेमस खिलाड़ी हैं युजवेंद्र चहल, ये जींद से ही संबंध रखते हैं, ये बॉलर हैं। इसके अलावा दोस्तों कविता दलाल, कौन कविता दलाल, जिसे हार्ड लेडी कहा जाता है, क्या कहा जाता है, हार्ड लेडी कहते हैं कविता दलाल को दोस्तों। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में भाग लेने वाली पहली महिला रेसलर कौन है? कविता दलाल है। प्यारे विद्यार्थियों, किस गांव से संबंध रखती हैं? मालवी गांव से संबंध रखती हैं, जींद से। ये आपको याद होना चाहिए अच्छे तरीके से, आपने नोट कर लिया होगा। ये कुछ एक पॉइंट थे दोस्तों ये जो मैंने आपको बताए। इसके अलावा सबसे बढ़िया कार्य आपको गृह कार्य अब देने वाला हूं आपसे दोस्तों, याद रखिएगा, आपने सुना होगा सेल्फी विद डॉटर अभियान, याद रखिएगा सेल्फी विद डॉटर अभियान। अब दोस्तों कुछ एक प्रश्न तो मैं बता देता हूं, देखता हूं इसका कौन कौन सही जवाब देगा। सबसे पहली बात, बीबीपुर गांव से यह अभियान शुरू हुआ। किसने शुरू किया? सुनील जांगला ने शुरू किया, ठीक है, जांगला ने। अब आपसे दो प्रश्न है, शुरू कब हुआ, शुरुआत कब हुई, ये पहला प्रश्न। और इस अभियान को अपनाने वाला कोई दूसरा देश बताओ, ऐसा कोई देश बताओ जिसने इस अभियान को भारत के अलावा इस अभियान को शुरू करने वाला और कौन सा देश है। दो प्रश्न है, तो अब आपको यह बताना है। ये दो प्रश्न आपके लिए हैं, इसका जवाब मैं जरूर दूंगा। फिर भी देखते हैं कौन कौन कमेंट बॉक्स में बताता है। कल मेरी जो क्लास होगी उसमें फिर मैं इनका जवाब दूंगा। और एक बार जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। ये मैंने जींद जिला पूरा करवा दिया है, पूरा करवाने का प्रयास किया है। <clears throat> कोई एक आधा प्रश्न रह गया है तो आप बिल्कुल नोट कर लीजिएगा अपने आप उसको, ठीक है। अब मैं इस क्लास को समाप्त करता हूं। आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद।